Yes, तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे A B C D E model of flower के बारे में, ठीक है। तो देखिए होता क्या है यहाँ पे, जब हम A B C D E model के बारे में बात करते हैं तो कहानी यहाँ पर ये आती है कि ये मॉडल क्या है, ऐसा नाम क्यों दिया गया है, अल्फाबेटिकली ऐसा नाम क्यों दिया गया है। तो पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि A B C D E ये सब क्या है, ये सब है क्लासेस, ठीक है। These are classes, यानी क्लास है ये, और इस क्लास में कुछ जीन्स आती हैं। जैसे कि हमारे स्कूल में क्लासेस हुआ करती थी, class fifth, class sixth, class fifth में इतने सारे बच्चे, क्लास सिक्स्थ में इतने सारे बच्चे, ऐसी ही ये A class, B class, C class, D class, E class है। इन क्लासेस में कुछ जीन्स आती हैं और वो जीन्स फ्लावरिंग करवाने के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकती हैं, and that is why we have named it as a A B C D E model of flower, ठीक है। ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक आपके unit five and unit six का आ, मतलब कंबाइंड पोर्शन है, मतलब कि ये टॉपिक आपके यूनिट फाइव में भी है एंड यूनिट सिक्स में भी है। यूनिट सिक्स में फ्लावर डेवलपमेंट बेसिस पे ये कवर किया जाता है। तो ये टॉपिक दोनों ही, जो मैंने आपको याद होगा बायो में मैंने कहा था कि प्लांट का कुछ डेवलपमेंट एंड फ्लावरिंग पार्ट बाकी है, राइट। वो फ्लावरिंग पार्ट जो है हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, that is in plant. तो इस तरीके से unit six and unit five दोनों एक साथ कवर हो जाएगा। ब्लैक स्क्रीन हो रही है, is it fine now? Yes, is it fine? अभी ठीक है, अभी ठीक है, Shall I proceed? Okay, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा ये topic unit five unit six दोनों में इंक्लूड होता है, तो हम इसको एक साथ कवर कर रहे हैं। तो हेंस जो मैंने डेब बायो में अधूरा छोड़ा था कि प्लांट का कुछ पोर्शन बाकी है, वो पोर्शन यहाँ कवर हो रहा है, ठीक है। तो hope this will be getting clear कि जो अधूरा पोर्शन वहां था यहाँ पे कवर हो रहा है, तो अब कुछ पोर्शन बाकी नहीं रह गया है प्लांट रिलेटेड डेवलपमेंट में। फाइन। तो जब हम बात करते हैं A B C D E model के बारे में, यहाँ पे रेफरेंसेस मेंशन कर दिए हैं। अब सवाल आता है कि ये है क्या एक्चुअल में।
तो हुआ ये कि जब भी हम प्लांट की बात करते हैं, प्लांट का लाइफ साइकिल कैसा होता है, सबसे पहले बात करें तो ये एक सीड है, राइट। सीड में जो सीड को जो है, इस सीड को आपने जर्मिनेट कर दिया। जर्मिनेशन के बाद क्या होगा, जर्मिनेशन के बाद सीडलिंग आएगी। अरे यार क्या वॉइस ब्रेक हो रहा है, होप अभी सब कुछ बेटर है। तो I am starting it again. तो हमने ये कहा कि एक सीड है, सीड में बेबी प्लांट स्टोर्ड है। अब इस सीड को हम जर्मिनेट कर रहे हैं। जर्मिनेट करेंगे तो सीडलिंग मिलेगी, यानी होगा क्या कि इस सीड से एक बेबी प्लांट निकल के बाहर आएगा, ठीक है, बाहर की दुनिया देखेगा, कुछ इस तरीके से। फाइन। अब ये जो प्लांट है ऑब्वियसली अब ये ग्रो करना शुरू करेगा। जब ये ग्रो करेगा तो इसके पास लीव्स रहेंगे, स्टेम रहेंगे, ठीक है। और ये इसका मेन फोकस क्या होगा, इसका मेन फोकस होगा ग्रोथ पे। तो हेंस ये जो फेज है ये कहलाएगा वेजिटेटिव फेज, यानी ये अपना वेजिटेटिव फेज को मतलब कि प्रॉपर ढंग से ग्रो करेगा और खुद को मैच्योर करेगा, कैपेबल बनाएगा। अब इसके बाद का फेज क्या आता है, रिप्रोडक्टिव फेज, ठीक है। अब रिप्रोडक्टिव फेज का मतलब क्या हो गया, सीधी सी बात है, ये पौधा जिसके पास सिर्फ और सिर्फ लीव्स, स्टेम, ये सब चीजें थी, अब इसमें क्या आना शुरू होगा, फ्लावरिंग आना शुरू होगा। आपको पता है फ्लावर जो है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन माना जाता है प्लांट का, तो अब ये इसका रिप्रोडक्टिव फेज आएगा, क्योंकि हर एक प्लांट की लाइफ में रिप्रोडक्टिव फेज आना तो जरूरी है ना। फिर उसी के बाद का तो प्रोसेस होता है कि हाँ एक फिर एक नई जनरेशन आएगी, ठीक है। तो ये जो फ्लावरिंग फेज होता है तो ये क्या हुआ है, वेजिटेटिव से रिप्रोडक्टिव फेज में क्या हुआ है, प्लांट का ट्रांजिशन हुआ है, ठीक है। हमारी जो स्टोरी चलने वाली है आज की और कल की, ठीक है, आज और कल जो चैप्टर पढ़ेंगे वो इसी ट्रांजिशन पे रिलेटेड होगा। यानी ये वाला जो पोर्शन है ये ट्रांजिशन, इस ट्रांजिशन पे पूरा बेस्ड होने वाला है। यानी वेजिटेटिव फेज से प्लांट का रिप्रोडक्टिव फेज में ट्रांजिशन, प्लांट में डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन का फॉर्मेशन, कौन सी जीन काम कर रही है, कैसा इन्वायरमेंट काम कर रहा है, कैसा लाइट काम कर रहा है, इन्हीं सब चीजों पे हमारा आज का दो लेक्चर और कल के दो लेक्चर बेस्ड होने वाले हैं। तो यही ट्रांजिशन पे हमारा दो दिन फोकस चलने वाला है। Hope you are getting clear कि हम क्या पढ़ने वाले हैं। ट्रांजिशन का मतलब क्या होता है? एक फेज से दूसरे फेज में स्विच करना। अब सीधी सी बात है, अगर एक प्लांट वेजिटेटिव फेज में है तो उस टाइम पे उसके पास फ्लावरिंग नहीं हो रही है, लेकिन उस टाइम पे वो अपने अंदर ऐसे कुछ सिग्नलिंग पाथवे को एक्टिवेट करेगा, कुछ जीन्स का एक्टिवेशन करेगा, कुछ एक्सटर्नल फैक्टर का मदद लेगा, जिससे कि उस प्लांट के पास कैपेबिलिटी चली आए फ्लावरिंग फेज में खुद को शिफ्ट करने के लिए। और ये जो फेजेस होंगे, ट्रांजिशन होगा, वो इतना नॉर्मल नहीं होता है, बहुत से एक्स वाई जेड फैक्टर यहाँ काम करते हैं। तो हम क्या करने वाले हैं, जैसे कि मैंने कहा, इस ट्रांजिशन के लिए आपको टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है, ठीक है, टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है, जिसको कि हम पढ़ेंगे वर्नलाइजेशन के नाम से। इस ट्रांजिशन में लाइट भी अपना रोल प्ले करता है, जिसको कि हम पढ़ेंगे फोटोपीरियोडिज्म के बारे में। साथ ही साथ इसका स्मॉल पोर्शन हम सेंसरी फोटोबायोलॉजी में भी पढ़ेंगे, ठीक है। एंड then एक और काम आता है यहाँ पे, that is on a gene level, कि भाई टेम्परेचर काम कर रहा है, ठीक है, लाइट काम कर रहे हैं, जीन्स भी काम कर रही हैं। तो उन जीन्स में चली आती हैं हमारे पास A B C class genes. इतना ही नहीं, हॉर्मोन्स भी काम करते हैं, जिसमें कि हम मेजर तरीके से जिब्रेलिक एसिड के बारे में पढ़ते हैं। जीन सिर्फ एबीसी क्लास जीन ही नहीं है, बहुत सी जीन है, जैसे कि हो गया F T gene, F D gene, S O C one gene, C O genes, बहुत सारी जीन्स हैं, सबके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आज का जो हमारा फोकस है वो फोकस है ये जीन्स के बारे में पढ़ना। इस ट्रांजिशन को करवाने में कौन सी जीन्स मदद कर रही हैं और वो क्या करवा रही हैं। होप आपको बेस समझ में आया होगा कि आज हम क्या पढ़ रहे हैं। इससे आपको मदद मिलेगी पूरे चैप्टर को समझने में। A B C model is one of the very very easiest chapter of Dep Bio and plant physiology. बच्चों को फिंगर टिप पे याद रहता है, ठीक है।
तो कहानी हम शुरू करते हैं कुछ क्लास ऑफ जीन से। तो हुआ ये कि एराबिडोप्सिस प्लांट में, क्योंकि आपको पता है ए थालियाना यानी Arabidopsis thaliana is considered as a model plant. तो एराबिडोप्सिस थालियाना पे जब बहुत से म्यूटेशन केस को स्टडी किया गया तो उस म्यूटेशन केस से सामने आई दो कैटेगरी ऑफ जीन जो कि फ्लावर के डेवलपमेंट को रेगुलेट कर रही थी। वो दो कैटेगरी थी floral meristem identity gene and दूसरी थी floral floral organ identity gene. ये दो क्लास को म्यूटेशन जब स्टडी किया जा रहा था तब इसे डिस्कवर किया गया। अब ये दो क्लास है क्या, चलिए इसके बारे में हम समझते हैं। तो two major category of gene which regulate the floral development are, first is the floral meristem identity gene and the second one is floral organ identity gene. अब नाम से इनके काम का पता चलता है। फ्लोरल यानी फ्लावर का, मेरिस्टेम यानी डिवाइडिंग टिश्यू, आइडेंटिटी जीन यानी फ्लावर में फ्लावर मेरिस्टेम को आइडेंटिटी मिलती है। और सिंपल भाषा में कहूं तो जो शूट पार्ट है वो फ्लावर में कन्वर्ट होता है। यानी जैसे मैंने आपको दिखाया था अभी जस्ट एक डायग्राम कि ये जो वेजिटेटिव फेज है इसके पास सिर्फ शूट पार्ट है, शूट में फ्लावर नहीं है। बट उस शूट पार्ट में एक बदलाव आता है जिसमें कि जिससे कि क्या होता है, सबसे ऊपर वाला जो शूट पार्ट होता है वहां पे फ्लावरिंग आना शुरू हो जाता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जहां पर फ्लोरल मेरिस्टेम यानी फ्लावर बनाने वाले मेरिस्टेम टिश्यू होंगे वहां पे फ्लावर बनने लगेगा। तो हम इसको सिंपल भाषा में कहते हैं it is the transition from shoot into the flower. और बात करें तो it is a transition of shoot vegetative meristem to the floral meristem. जो शूट एरिया में पाए जाने वाले जो मेरिस्टेम होते हैं, वेजिटेटिव मेरिस्टेम यानी वेजिटेटिव फेज के जो मेरिस्टेम टिश्यू होते हैं, उनका ट्रांजिशन उनको बदल दिया जाता है फ्लोरल मेरिस्टेम में। और अब ये जो फ्लोरल मेरिस्टेम है वो आगे चल के फ्लावर बनाने में पार्टिसिपेट करेंगे। इसी को इसी कैटेगरी में आने वाली जीन्स को, वो जीन्स जो ये काम करवाती हैं यानी वेजिटेटिव मेरिस्टेम को फ्लोरल मेरिस्टेम में ट्रांजिशन करवाती हैं, फ्लोरल मेरिस्टेम में बदलती हैं, उस कैटेगरी ऑफ जीन को हम फ्लोरल मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन कहते हैं, क्योंकि उन जीन्स की वजह से फ्लोरल मेरिस्टेम को अपनी पहचान मिल रही है जो पहले नहीं मिली थी, because पहले जो टिश्यू थे वो वेजिटेटिव मेरिस्टेम के फॉर्म में प्रेजेंट थे। अब ऐसी जीन के कुछ एग्जाम्पल आपके सामने हैं, जैसे कि हो गया leafy gene, Epitala one gene, Epitala two gene, cauliflower gene, और ये कुछ एग्जाम्पल हैं, इससे भी ज्यादा एग्जाम्पल एग्जिस्ट करते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर मेंशन है the floral meristem identity gene, ये क्या करते हैं, they code for the transcription factor.
ये जो कैटेगरी ऑफ जीन है ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर को कोड करते हैं, जिसकी जरूरत किस लिए होती है, जिसकी जरूरत होती है initial induction of floral organ identity gene. They are the positive regulator of floral organ identity in the developing floral meristem. और आगे चल के ये जीन जो है फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन को एक्टिवेट करने में मदद करती हैं। ठीक है, फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन क्या होगी, जो कि फ्लोरल यानी फ्लावर के ऑर्गन को पहचान देगी, यानी ऑर्गन को आइडेंटिटी देगी। जैसे कि कौन आ, मतलब कि फ्लावर में ऑर्गन क्या क्या होते हैं, सेपल, पेटल, स्टेमन, कार्पल। ठीक है, ये हम ऑलरेडी फ्लावर डेवलपमेंट में ये सारे नाम हम पढ़ चुके हैं। तो ये जो मैंने नाम बोला सेपल, पेटल, स्टेमन, कार्पल, ये सब नाम क्या है, ये सब है ऑर्गन। अब इस ऑर्गन को अपनी पहचान कैसे मिलेगी, जब floral organ identity gene activate होंगे। तो देखा गया कि फ्लोरल मेरिस्टेम जीन जो है फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन को भी एक्टिवेट करती है। इतना ही नहीं, बाय इवोल्यूशन ये चीज भी समझ में आई कि कुछ ऐसे भी ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर हैं जो कि अपने इनिशियल स्टेज में फ्लोरल मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन जैसे काम करेंगे और वही जीन बाद में चल के फ्लोरल ऑर्गन जैसे काम करेगी। जैसे कि हो गया एपिटाला टू, एपिटाला वन, एपिटाला वन, एपिटाला टू, ये जीन्स ऐसी जीन्स होती हैं जो कि फ्लोरल मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन की कैटेगरी में भी आती हैं और आप देख सकते हैं फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन में भी आती हैं। ठीक है, दूसरी तरफ अगर हम आते हैं तो हमारी दूसरी क्लास है फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन। ये जीन क्या होती है, जो फ्लावर की आइडेंटिटी को कंट्रोल करती हैं। The floral organ identity gene they directly control the floral organ identity. The protein encoded by these factor are transcription factor. इनके द्वारा भी कोड किया जाने वाला जो प्रोटीन है वो ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर की तरह काम करता है, just like floral meristem identity gene that interact with the other protein cofactor to control the expression of downstream gene whose product are involved in the formation or function of floral organ. अब इनका जिससे भी ये इंटरेक्ट करेंगी उस इंटरेक्शन का जो प्रोडक्ट होगा वो फ्लावर को बनाने में एंड फ्लावर ऑर्गन की पहचान देने में मदद करेगा। अब ये जीन्स कौन कौन सी हैं, इन जीन्स का नाम है एपीटाला वन, जिसे हम एपी वन कहेंगे, APETALA two, A P two, APETALA three, A P three, pistillata, P I, AGAMOUS, A G. ठीक है, ये नाम आपके फिंगर टिप पे याद हो जाने चाहिए because इस नाम को हम बहुत रेगुलरली आज के चैप्टर में यूज करने वाले हैं और चैप्टर खत्म होते होते आपको ये सारे नाम इजीली याद हो जाएंगे क्योंकि इतनी बार यूज होने वाले हैं। ओके, तो हमारा जो मेन फोकस है एक्चुअल में आज का ये फोकस होने वाला है, बट that doesn't mean कि हम बाकी सब पे फोकस नहीं करेंगे, क्योंकि अभी तक C S I R का भी मेन फोकस यही जीन्स था, इसलिए इस पे भर भर के सवाल पूछे गए हैं। लेकिन अब C S I R का फोकस इस क्लास पे भी चला आया है, तो अब इससे भी सवाल बनने शुरू हो गए हैं। तो that is why हमें इन दोनों ही कैटेगरी को इक्वली इंपॉर्टेंट रख के आगे बढ़ना होगा, हम किसी एक को स्किप करके नहीं बढ़ सकते। चलिए अब कहानी को बेसिक से शुरू करते हैं।
ठीक है। <clears throat> अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक और चीज बता दूं, ये जो जीन है ये वैसे हमने म्यूटेशन के बेसिस पे दो कैटेगरी में डिवाइड की है, ऑल्दो इन जीन्स को तीन कैटेगरी में भी डिवाइड किया जा सकता है। पहली कैटेगरी तो हमने देख लिया मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन, ठीक है, जिसके कुछ और भी एग्जाम्पल है, जैसे कि हो गया एराबिडोप्सिस में पाया जाने वाला leafy, F D gene, S O C one gene, इसके अलावा एपिटाला वन जीन, ये सब भी कुछ एग्जाम्पल है मेरिस्टेम जीन के। सेकेंड हमने एग्जाम्पल देखा फ्लोरल ऑर्गन आइडेंटिटी जीन का, तो ये भी बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो हमारे लिए नया है वो है कैडेस्ट्रल जीन। कैडेस्ट्रल जीन क्या करती है? कैडेस्ट्रल जीन एक्चुअल में बाउंड्री सेट करती है। बाउंड्री सेट यानी किस टाइम से किस टाइम तक या किस ऑर्गन से किस ऑर्गन तक कौन सी जीन एक्टिवेट होगी, उसको उसकी बाउंड्री समझाना कैडेस्ट्रल जीन का काम होता है, ताकि कोई दूसरी जीन किसी और जीन के फंक्शन में इंटरफेयर ना करे और हर एक जीन अपनी बाउंड्री के अंदर रहे और उस बाउंड्री के अंदर रहकर वो काम करे। इसका मेन प्रॉपर्टी होता है कि ये बाउंड्री सेट करती है जीन्स के एक्सप्रेशन के लिए, that is cadastral gene, ठीक है। तो ये फंक्शनैलिटी के बेसिस पे यहाँ डिवाइड किया है और वहां पे जो है डेवलपमेंट, फ्लावर के डेवलपमेंट के बेसिस पे और साथ ही साथ फ्लावर में किस तरीके के ट्रांजिशन हो रहे हैं उसके बेसिस पे डिवाइड किया गया था। ओके, तो बेसिक से शुरू करते हैं। ये स्लाइड आप देख सकते हैं, ये स्लाइड कोई नई नहीं है, ये, ये स्लाइड को हम ऑलरेडी डेवलपमेंटल biology में देख चुके हैं। तो हमने बेसिक अगर हम देखें फ्लावर का, तो ये है आपके सामने एक बेसिक सा फ्लावर जिसमें कि ऑर्गन हम देखते हैं। तो ये जो ग्रीन वाला पार्ट है, ग्रीन वाला पार्ट आप सभी को पता होगा, ये रहा पहला रोल या फिर पहला लेयर, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं हम सेपल, ठीक है। सेपल के कलेक्शन को हम कैलेक्स कहते हैं, ये हम डेप बायो में पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट, उसके बाद ये जो कलरफुल पार्ट होता है हमारे पास, this is a second roll या सेकेंड लेयर, जिसे हम कहते हैं पेटल्स। कलेक्शन ऑफ पेटल को हम कोरोला कहते हैं। नेक्स्ट, उसके बाद हमारे पास आता है थर्ड लेयर, जिसे हम कहते हैं स्टेमन या थर्ड रोल, ठीक है। और उसके बाद अंदर की तरफ आता है हमारे पास फोर्थ रोल, जिसे हम कहते हैं कार्पल। ये है चार रोल्स फ्लावर में पाए जाने वाले, बाहर से अंदर की तरफ जाते हैं तो हमें सबसे बाहर की तरफ मिलता है सेपल, उसके बाद मिलता है पेटल्स, then मिलता है स्टेमन एंड then मिलता है कार्पल। तो सबसे अंदर वाला जो पार्ट हमको मिलता है that is what that is what carpel, ठीक है।
ओके, अब अगर ये चीज हमको समझ में आ जाती है तो हमें क्या करना है, हमें ये चार रोल्स बनाने हैं और इन चार रोल्स को बनाने के लिए हमारे पास जो जीन्स है ना वो जीन्स मदद करेंगी। अब ये कैसे मदद करेंगी ये भी देख चीज है। तो पहले हम इंट्रोडक्शन से शुरू करते हैं। हम देखिए किस तरीके से चलने वाले हैं। पहले हम पढ़ेंगे ए बी सी मॉडल, ठीक है, फिर हम पढ़ेंगे A B C E model and then हम पढ़ेंगे A B C D E model. तो आज हम तीन मॉडल पढ़ेंगे, ऑल्दो सब मॉडिफिकेशन ही है, बट ये तीन मॉडल को एक एक करके पढ़ेंगे ताकि हमारी जो लर्निंग है वो थोड़ी सी स्मूथ हो जाए। अच्छा, मैं आपको बता दूं, अभी तक सी एस I R का पचानवे परसेंट जो भी क्वेश्चन है वो ए बी सी मॉडल से आता है, ठीक है। लेकिन D B T, GATE and C S I R, अब ये तीनों मिलके जो हैं, अब ये दोनों मॉडल पे भी सवाल पूछने लगे हैं, जिसका पार्टिसिपेशन अभी तक फिलहाल में पांच परसेंट देखा गया है। डी बी टी में जो है क्लास ई से भी क्वेश्चन आने लगा है, लेकिन सी एस I R ने अभी तक क्लास ई को पूरा टच नहीं किया है। लेकिन क्योंकि ये एक कहते हैं ना इमर्जिंग एरिया है, तो we can expect a question in future and that is why हम ये तीनों मॉडल एक साथ डिस्कस करेंगे। ओके, तो ए बी सी मॉडल के बारे में जरा सा बेसिक से हम समझने की कोशिश करते हैं। ए बी सी मॉडल जो है ये क्या करता है, ये हमको बताता है कि फ्लावर जो है उसमें अलग अलग ऑर्गन बनेंगे और उस ऑर्गन को उसकी पहचान कैसे मिलेगी। जैसे कि हमने कहा फ्लावर में सेपल, पेटल, स्टेमन, कार्पल होता है और इस मॉडल को सबसे पहले डेवलप किया गया था एराबिडोप्सिस थालियाना में। एक जीन की फैमिली होती है जिसे हम कहते हैं मैट्स बॉक्स फैमिली। ये जो मैट्स बॉक्स फैमिली होती है, इन इस फैमिली में आने वाली जो जीन होती हैं उनके पास कुछ कंजर्व सीक्वेंस मोटिव पाए जाते हैं जो कि सिमिलर होंगे हर वो एक जीन में जो जीन इस फैमिली के अंदर में आएगी। These genes which contain this motif are called the MADS box gene family. जिस भी जीन्स के पास ये सीक्वेंस मोटिफ प्रेजेंट होंगे उनको हम मैट्स बॉक्स जीन फैमिली में डाल देंगे। मैक्सिमम जो होम्योटिक जीन्स होती हैं वो मैड बॉक्स जीन से बिलोंग करती हैं, मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती हैं। होम्योटिक जीन यानी ऐसी वो ऐसी जीन जो कि प्लांट में पैटर्निंग करवाएगी, ठीक है, डेवलपमेंट करवाएगी, ऑर्गन को स्पेसिफाई करेगी। ऐसी जीन्स को हम अक्सर देखते हैं कि वो मैड बॉक्स का पार्ट होती है। अब ये नाम मैड बॉक्स कहाँ से पड़ा या मैट्स बॉक्स कहाँ से पड़ा, ठीक है, तो देखिए एक्चुअल में ये मैट्स बॉक्स जीन जो है इसको अपना नाम मिला है एक एक्रोनिम से जो कि रेफर करता है चार मेंबर को। शुरुआत में क्या हुआ, अलग अलग ऑर्गेनिज्म पे स्टडी चल रही थी, उसमें देखा गया कि कौन से ऐसे जीन्स होते हैं जो कि ऑर्गेनिज्म में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ड्यूरिंग the patterning. तो देखा गया कि जो सैकरोमाइसिस सेरेविसी है, जिसको कि हम ईस्ट कहते हैं, बडिंग ईस्ट कहते हैं, उसमें एक जीन पाया जा रहा था एम सी एम वन। तो एम सी एम वन का एम ले लिया गया।
फिर एराबिडोप्सिस थालियाना में देखा गया कि जो जीन्स पाया जा रहा था वो था एगमस, तो एगमस का ए ले लिया। एंटीरीनियम मॉन्जुस जिसे हम स्नैपड्रैगन कहते हैं, उसमें पाया जा रहा था डेफिशन, तो इसका डी ले लिया। और होमोसैपियन में जीन पाया जा रहा था एस आर एफ, इसका एस ले लिया। तो जब शुरुआत में ये चार मेंबर में से जब ये चार जीन्स को स्टडी किया गया तो देखा गया कि इनका अपना अपना रोल है उस ऑर्गेनिज्म में पैटर्निंग करवाने में, और इन सब में जो है सिमिलैरिटी थी मोटिव की, सीक्वेंस मोटिव इनमें सिमिलर पाए जा रहे थे। एंड that is why बोल दिया गया कि अब इस टाइप की जीन्स जो कि सिमिलर सीक्वेंस मोटिव को शेयर करेगी, सिमिलर कंजर्व सीक्वेंस मोटिव को आपस में शेयर करेगी, हम जो है उस जीन को इसी फैमिली में डाल देंगे। तो आज के टाइम में ये मैट्स जीन जो है ये मैट्स बॉक्स फैमिली बन चुकी है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे जीन्स चले आते हैं, जिसकी लिस्ट जो है मैं आपको दिखाऊंगी आगे चल के। अब ये जो मैट्स बॉक्स जीन है, अगर हम प्लांट में बात करते हैं तो ये क्या क्या फंक्शन कर सकती है। अक्सर इसका काम होता है डेवलपमेंट प्रोसेस को कंट्रोल करना। ये क्या क्या कर सकती है, ये मेल एंड फीमेल गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट करवा सकती है, एम्ब्रियो एंड सीड का डेवलपमेंट करवा सकती है, रूट फ्लावर फ्रूट का डेवलपमेंट करवा सकती है। तो आप देख रहे हैं हर जगह जो है इसका रोल यहाँ पे किसमें है, डेवलपमेंट में है। <clears throat> अब मैट्स बॉक्स के बारे में क्यों बताया, क्योंकि एबीसी क्लास में आने वाली ज्यादातर जो जीन है वो मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है। ठीक है, hope this is clear to everyone. चलो आगे बढ़ते हैं और हम शुरुआत करते हैं एबीसी मॉडल से। सब एबीसी मॉडल की जब हम बात करते हैं तो ये एक जेनेटिक मॉडल है जिसमें कि हम जीन लेवल पे समझने की कोशिश करते हैं कि कौन सी क्लास ऑफ जीन्स क्या बनाने में मदद कर रही हैं। और इस मॉडल को जो है दो मेजर प्लांट मॉडल पे स्टडी किया गया था। एक था एराबिडोप्सिस थालियाना जो कि ये रहा, जिसे हम नॉर्मली जानते हैं, और दूसरा है स्नैपड्रैगन जिसे हम एंटीरीनियम मोंजुस के नाम से जानते हैं। अब जब हम एबीसी मॉडल के बारे में बात करते हैं तो हमको एनाटॉमी पता है। Again I am repeating, anatomy में सबसे पहले आ जाता है हमारे पास role sepal, then petal, stamen, carpel. ये है सीक्वेंस, याद रख लीजिएगा। इस सीक्वेंस में गड़बड़ी करेंगे पूरा चैप्टर गड़बड़ हो जाएगा आपके लिए। पहला लेयर है सेपल का, सबसे बाहरी लेयर सेपल, उसके बाद मिलता है हमें पेटल, then मिलता है स्टेमन एंड then मिलता है कार्पल। अब इसको अगर समझने की कोशिश करें एबीसी मॉडल के बेसिस पे तो देखिए कैसे हम देख सकते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ए क्लास में, ठीक है, मैं लिख के ही समझा देती हूँ।
ए क्लास में जो जीन्स आती हैं वो आती हैं Apetala one and Apetala two. B class में जीन आती है Apetala three and pistillata, and C class में जो जीन आती है वो है एगमस। यानी सिंपल भाषा में कहूं तो ये जो हमने यहाँ पे पढ़ा था, ये दोनों क्लास ए जीन है, ये दोनों क्लास बी जीन है और लास्ट वाली क्लास सी जीन है, ए बी सी, ठीक है, A B C class gene है ये। अब ये जीन्स क्या करती हैं वो समझने की हम कोशिश करते हैं। ये रहा ए थालियाना, ठीक है, ये ऊपर का व्यू है, ये साइड व्यू है। अब ए थालियाना की अगर मैं बात करती हूँ तो मुझे साफ साफ देखने को मिल रहा है कि सबसे बाहर वाला पोर्शन है सेपल जो कि है फर्स्ट रोल, then मिल रहा है मुझे पेटल जो कि है सेकेंड रोल, then मिल रहा है मुझे स्टेमन थर्ड रोल, एंड अंदर की तरफ सबसे मुझे मिल रहा है कार्पल यानी फोर्थ रोल। अब ये बनते कैसे हैं जरा सा समझिए। वैसे मैंने स्लाइड ऐड कर दी है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं यहाँ पे लिख के बता रही हूँ। तो होता क्या है एक्चुअल में, ए क्लास जो होता है, ए क्लास का काम होता है सेपल एंड पेटल दोनों बनाना, ठीक है। बी क्लास क्या बनाता है, हाँ जी एनी आइडिया बी क्लास क्या बनाता है? B class petal and stamen दोनों बनाता है। एंड सी क्लास क्या बनाता है? सी क्लास जो है स्टेमन एंड कार्पल दोनों में पार्टिसिपेट करता है, ठीक है। तो ए क्लास जहां रहेगा वहां पर चाहे I mean to से उसका जो प्रेजेंस है कहीं पे अकेला कहीं पे एसोसिएशन में होता है। तो ए क्लास जहां पे रहता है वहां पे सेपल पेटल का फॉर्मेशन होता है, बी क्लास जहां रहता है वहां पे पेटल स्टेमन का फॉर्मेशन होता है, एंड सी क्लास जो है वो स्टेमन एंड कार्पल के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट कर सकता है। अब ये करते कैसे हैं जरा सा रोल समझिए यहाँ पे, ठीक है। पहला केस, पहला केस क्या है कि ए क्लास जहां पे रहेगा वहां पे जिंदगी में कभी भी सी क्लास एक्सप्रेस नहीं हो सकता, और सी क्लास जहां रहेगा वहां पे जिंदगी में कभी ए एक्सप्रेस नहीं हो सकता है। तो हम बोलते हैं कि ये दोनों क्या है, ये दोनों हैं एंटागोनिस्ट, ठीक है। तो ए क्लास का एब्सेंस सी क्लास को प्रेजेंट करवा देगा और सी क्लास का एब्सेंस ए को प्रेजेंट करवा देगा। और सिंपल भाषा में कहूं तो जहां पे सी म्यूटेट हो जाएगा, सी म्यूटेटेड, जिस जगह पे सी म्यूटेटेड रहेगा वहां पर ए अपना प्रेजेंस शो कर देगा, और जहां पर ए म्यूटेटेड होगा वहां पर सी अपना एक्सप्रेशन शो कर देगा। जहां पर नॉर्मल सी है, जहां पे नॉर्मल सी प्रेजेंट है, वहां पे कभी भी ए नहीं आ सकता, नो ए। और जहां पर नॉर्मल ए है वहां पे कभी भी सी एक्सप्रेस करेगा ही नहीं। बताइए, पहले बताइए ये रिलेशन सबको समझ में आ गया? <clears throat> Yes, ये रिलेशन सबको समझ में आ गया। एंटागोनिस्ट का कट्टर दुश्मन है दोनों के दोनों। बट बी के साथ क्या इशू है? बी के साथ इशू ये है कि उसका ये कहना है कि भाई मेरी तो जिंदगी खराब हो गई है। क्यों? बी की मजबूरी ये है कि वो अकेला एक्सप्रेस नहीं कर सकता, इनकी तरह नाटक नहीं कर सकता। तो बी के साथ क्या इशू है कि बी जब भी एक्सप्रेस करेगा वो एसोसिएशन में एक्सप्रेस करेगा। That is second case है, बी एक्सप्रेस इन एसोसिएशन, जिसकी वजह से क्या दिक्कत आ जाती है कि बी को जो है दोनों से दोस्ती रखनी पड़ती है, that is A plus B, ये एक्सप्रेशन करता है B, and B plus C, ये भी एक्सप्रेशन। अकेला आप बी को कभी एक्सप्रेस करते हुए नहीं देखोगे, बी हमेशा ही एसोसिएशन में एक्सप्रेस होता है। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, <clears throat> तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे वही चीज बताई है जो मैंने अभी आपको लिख के बताई कि एक क्लास जीन से क्या क्या बन रहा है, first and second roll. First and second roll बोले तो सेपल पेटल बनेगा। बी क्लास से कौन कौन बन रहा है, second and third roll. Second and third roll यानी पेटल स्टेमन बन रहा है। एंड सी क्लास से कौन कौन सा बन रहा है, थर्ड एंड फोर्थ रोल यानी स्टेमन एंड कार्पल बन रहा है। तो जो मैंने इस तरीके से बताया वो यहाँ पे इस तरीके से प्रेजेंट किया गया है। बात एक ही है, राइट? ऐसे आप लिखिए या फिर ऐसे लिखिए, कहानी एक ही है। ओके, तो ये स्लाइड मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि एक्चुअल में हमारे पास एबीसी मॉडल में पूरा मिला के पांच जीन आ रहे हैं। <clears throat> ठीक है, एबीसी मॉडल में पूरे जीन कितने हैं, पांच हैं। कौन कौन से, A P one, A P two, A P three, P I एगमस। ये है टोटल आपके फाइव, इसको हम बोलते हैं फाइव होमियोटिक जीन। ठीक है, these are the five homeotic gene which are regulating the activity of floral organ। और इसीलिए इन पे दो केसेस फॉलो होते हैं कि ए और सी जो है म्यूचुअली एंटागोनिस्ट हैं, एक दूसरे को रोकेंगे, जबकि बी जो है सिर्फ और सिर्फ एसोसिएशन में ही एक्सप्रेस होगा।
ठीक है, अब इनका एसोसिएशन में एक्सप्रेस होना क्या करता है। अब चलिए हम अपने असली मेहनत वाला काम करते हैं और इस सबका ध्यान यहाँ होना चाहिए। ये जो स्लाइड समझा रही हूँ ये समझ में आ जाएगा, फिर आपको ये चैप्टर ऑटोमेटिकली इंटरेस्टिंग लगने लगेगा। हमने क्या कहा, हमने कहा वाइल्ड टाइप प्लांट में कितने रोल होंगे जो हम स्टडी करना चाहते हैं, that is चार रोल होंगे, वन टू थ्री फोर, ये लिख लिया मैंने यहाँ पे। ठीक है, अब जब सब कुछ ठीक है तो फर्स्ट रोल में मुझे सेपल मिलेगा, सेकेंड रोल में मुझे पेटल मिलेगा, थर्ड में मुझे कार्पल मिलेगा, फोर्थ में सॉरी थर्ड में मुझे स्टेमन मिलेगा, फोर्थ में मुझे कार्पल मिलेगा। ठीक है, ये है चारों रोल। अब ये सेपल किसकी वजह से फॉर्म हो रहा है? ये फॉर्म हो रहा है ए क्लास की वजह से। पेटल्स किसकी वजह से फॉर्म हो रहा है? ये फॉर्म हो रहा है ए प्लस बी क्लास की वजह से। इसीलिए बोला था, देखिए पेटल जो है, पेटल दोनों ही एक्सप्रेस कर रहे थे, that is B class के प्रेजेंस में भी बन रहा था, ए क्लास के प्रेजेंस में भी बन रहा था। स्टेमन किसकी वजह से बनेगा? बी एंड सी क्लास के कॉम्बिनेशन की वजह से। एंड कार्पल जो है अकेला सी क्लास की वजह से बनेगा। And we are discussing A B C model. हम अभी फिलहाल में A B C D E model, A B C D model को स्टडी कर रहे हैं। हाँ जी, इतना क्लियर हो गया। <clears throat> तो एक क्लास में जीन्स कौन कौन सी चली आती है, सब कुछ कनेक्ट कर देते हैं एक ही स्लाइड में, that is A P one and A P two. तो यहाँ पे कौन कौन चला आएगा? यहाँ पे चला आएगा A P one, A P two, A P three, P I. Third class में कौन कौन चला आएगा? A P three, P I, agamous. और यहाँ पे अकेला कौन चला आएगा? एगामस। देख लीजिए ध्यान से। ठीक है, तो ये है फिनोटाइप, क्या मिला हमको, ये है क्लास ऑफ जीन्स, क्लासेस कौन सी हैं, और ये हैं जीन्स के नाम। क्लियर हो रहा है? Yes everyone, is this clear to everyone?
अब इसी को क्या करते हैं, इसी को हम बनाते हैं किस फॉर्म में, एक टी नेट बना सकते हैं। टी नेट यानी जिससे कि हमको बहुत आसानी से याद रहे। तो देखिए बी क्योंकि ए एंड सी दोनों के साथ एक्सप्रेस कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, एक बॉक्स बनाते हैं जिसमें हम बी को एक्सप्रेस करवा रहे हैं, ठीक है। एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पे जिसमें हम ए को एक्सप्रेस करेंगे, और एक और बॉक्स बना लेते हैं जिसमें कि हम सी को एक्सप्रेस करेंगे। ए जो है म्यूचुअली इनहिबिट करेगा सी को और सी भी म्यूचुअली इनहिबिट करेगा ए को, ठीक है। अब देखिए, अब इससे पता लगा, ये जो ऊपर मैंने बनाया है ये एक पहला मेथड है, ठीक है। This is a first method to write A B C model. दूसरा मेथड ये है इस टी नेट के द्वारा, ठीक है। We are already aware कि एबीसी क्लास में क्या क्या आता है। तो देखिए ये हो गया पहला रोल, ये हो गया दूसरा रोल, ये हो गया तीसरा रोल, ये हो गया फोर्थ रोल। तो देखिए इस वाले पॉइंट पर, इस वाले पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, इस वाले पॉइंट में अकेला कौन एक्सप्रेस कर रहा है, इस वाले पॉइंट पे अकेला एक्सप्रेस कर रहा है ए क्लास। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, यहाँ पे बनेगा सेपल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पे कौन कौन एक्सप्रेस कर रहा है एक साथ, इस पॉइंट पे एक्सप्रेस कर रहा है, आप ए भी लोगे और बी भी लोगे, ये दोनों वाला पार्ट इसमें इंक्लूड हो जाता है। तो ये किस, यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ बनेगा पेटल। तीसरे रोल में देखिए, तीसरे रोल में बी भी एक्सप्रेस कर रहा है और सी भी कर रहा है। ओवरलैपिंग सेक्शन से पता चल रहा है तो कैसे लिख रही हूँ, बी प्लस सी, ये हो जाएगा स्टेमन। और यहाँ पे देखिए फोर्थ रोल में अकेला सी एक्सप्रेस कर रहा है, तो ये हो जाएगा अकेला सी, that is carpel. तो आपकी मर्जी है, आप किसी भी तरीके से लिखिए, पहले वाले तरीके से लिखिए, दूसरे वाले तरीके से लिखिए, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, कोई हार्ड एंड फास्ट वो नहीं है। जिस चीज से आप, जिस मेथड से आपको याद रहे आप उस मेथड से लिख सकते हैं। और यहाँ पे भी वही है, एक एक केस में जो है जीन चली आएंगी, A P one, A P two, वैसे ही जैसे ऊपर लिखा है, यहाँ पे हो गया A P one, A P two, P I, A P three, यहाँ पे हो गया A P three, P I, A G, और यहाँ पे हो गया A G, A G O G, लो जी सुनो जी। उम्मीद करती हूँ आप सबने सुन लिया। Clear? Yes, is this clear to everyone?
इसको लिखने के बहुत से तरीके हैं, सारे तरीके मैंने स्लाइड में डाल दिए हैं। अच्छा, let me tell you, कहीं कहीं पे क्या होता है ना कि सारी जीन को एक साथ दिखाया नहीं जाता है पिक्चर में, बट मेक श्योर जो क्लासेस ऑफ जीन है वो क्लासेस ऑफ जीन अपनी जीन को लेकर वहां पे प्रेजेंट रहेंगी, चाहे कहीं पे दिखाया जाए या ना दिखाया जाए। क्योंकि अगर कहीं पे ए प्लस बी दोनों है, मतलब ए क्लास की जीन बी क्लास की जीन सब रहेंगी, लेकिन जीन्स में हो ही सकता है किसी दो का नाम मेंशन हो, बट ये नहीं समझना है कि जिसका नाम मेंशन है वो वहां एक्सप्रेस नहीं कर रही है, नहीं। ए प्लस बी का मतलब हो गया ए क्लास की सारी जीन्स बी क्लास की सारी जीन वहां पे एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है, ओके। चलो अब म्यूटेशन केस समझते हैं, ठीक है, म्यूटेशन केस की बात करें तो अब हमने क्या किया, हमें पता चल गया कि सेपल को पेटल, स्टेमन एंड कार्पल, इनको आइडेंटिटी कैसे मिल रही है जब ये जीन्स एक्सप्रेस हो रही हैं, ठीक है, और ये जीन एक्सप्रेस होकर सिग्नलिंग चलाती हैं। अब क्योंकि हमको ये भी देखना है कि नॉर्मल फ्लावर में क्या बन रहा है और किसकी वजह से बन रहा है और म्यूटेटेड केस में क्या बन रहा है, तो पहले हम नॉर्मल वाइल्ड टाइप केस लेते हैं। वाइल्ड टाइप केस हमको पता है कि रोल वन में, यहाँ पे one two three four serial number नहीं है, रोल है, ठीक है। तो रोल वन में we know कि यहाँ पे बनता है सेपल और इसके लिए क्लास ए रिस्पॉन्सिबल होता है। रोल टू में हमको पता है कि बनता है पेटल और इसके लिए class A plus B responsible होता है। रोल थ्री में हमको पता है मिलता है हमको स्टेमन, जिसके लिए B plus C class gene responsible होता है। एंड रोल फोर में हमको मिलता है that is carpel, जिसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है क्लास सी जीन। ये है क्या, ये है वाइल्ड टाइप। उम्मीद करती हूँ सबको क्लियर होगा ये। Now let's focus कि हमने क्लास ए को म्यूटेट कर दिया, class A mutated, class A mutate हो गया। अब क्या होगा, क्लास ए म्यूटेट हो गया तो ध्यान दीजिए रोल वन में क्योंकि क्लास ए एक्सप्रेस कर रहा था, तो क्या यहाँ पे क्लास ए एक्सप्रेस करेगा? नहीं। हमने देखा था जहां ए नहीं वहां पे कौन चला आएगा, वहां चला आएगा सी, और सी आएगा तो अपने साथ कार्पल की आइडेंटिटी भी लेकर आएगा। जो काम उसका है वो वहां प्रेजेंट भी रहेगा, तो जहां पे वो प्रेजेंट रहेगा वहां पे वो अपनी आइडेंटिटी भी शो करेगा। तो सी क्लास जीन कार्पल बनाता है और वो आके पहले रोल में आके एक्सप्रेस हो जाएगा। सेकेंड रोल में क्योंकि ए प्लस बी एक्सप्रेस हो रहा था लेकिन ए नहीं है, तो ऑब्वियसली उसकी जगह पर सी प्लस बी एक्सप्रेस होगा। और जरा ध्यान दीजिए सी प्लस बी क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं स्टेमन। थर्ड रोल में क्या होगा, थर्ड एंड फोर्थ रोल में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि थर्ड एंड फोर्थ रोल में बी आता ही नहीं है, तो यहाँ भी बन जाएगा B plus C stamen, and fourth roll में अकेला सी एक्सप्रेस होकर यहाँ बना लेगा कार्पल।
तो कहानी ये है कि इस केस में जो हमको फ्लावर मिलेगा वो मिलेगा म्यूटेंट, सबकी पिक्चर्स भी मैं दिखाऊंगी, म्यूटेंट मिलेगा। और वो म्यूटेंट फिनोटाइप क्या होगा, म्यूटेंट फिनोटाइप, म्यूटेंट फिनोटाइप आपको क्या मिल रहा है, म्यूटेंट फिनोटाइप आपको मिल रहा है कार्पल, स्टेमन, स्टेमन, कार्पल। कौन सा रोल अफेक्टेड है, अफेक्टेड पार्ट कौन सा है? अफेक्टेड पार्ट का मतलब होता है जो नहीं बना। अफेक्टेड पार्ट कौन सा है, यहाँ पे क्या नहीं बना, यहाँ पे सेपल एंड पेटल गायब हो गए, राइट। तो अफेक्टेड पार्ट में कौन चला आया, अफेक्टेड पार्ट में सेपल एंड पेटल चल गया। होप ये पहला म्यूटेशन के सभी को क्लियर हो गया होगा। चलिए अब दूसरा केस के बारे में बात करते हैं। क्लास बी जीन को हमने म्यूटेट कर दिया, क्लास बी म्यूटेटेड, ठीक है। क्लास ए म्यूटेटेड यानी A P one A P two दोनों में से कोई भी म्यूटेट हो सकता है। क्लास ए म्यूटेटेड का मतलब है A P one A P two दोनों में से कोई भी म्यूटेट हो सकता है। क्लास बी का मतलब हो गया ए पी थ्री या पी आई, इन दोनों में से कोई भी म्यूटेट हो सकता है। तो देखिए क्लास बी म्यूटेट हुआ तो पहला रोल तो ठीक ठाक ही रहेगा क्योंकि पहले रोल में ए है ही नहीं, तो ए एज it is रहेगा। ए एज it is रहेगा तो ये ए क्या बनाएगा, ए बनाएगा सेपल, जैसे इसका नॉर्मली काम था। सेकेंड सेकेंड में क्योंकि बी म्यूटेटेड है और सेकेंड में बी एक्सप्रेस करता है, लेकिन बी की जगह तो कोई नहीं ले सकता है, तो बी जब म्यूटेट हो गया है तो वो एक्सप्रेस नहीं कर रहा है, तो वहां पे अकेला ए एक्सप्रेस करेगा, क्योंकि सेकंड में ए प्लस बी दोनों कॉम्बिनेशन में आ रहे थे, बी को आप हटा दीजिए तो अकेला ए बच जाएगा, तो ये क्या बना देगा, सेकंड रोल में भी पेटल्स बना देगा। थर्ड में देखिए सी प्लस बी एक्सप्रेस कर रहे थे तो अकेला वहां पे सी एक्सप्रेस करेगा क्योंकि बी म्यूटेट हो गया है एंड that is why यहाँ बनेगा कार्पल। और फोर्थ में तो सी एक्सप्रेस करेगा ही, that is carpel. तो इस केस में आपको म्यूटेंट फिनोटाइप, म्यूटेंट फिनोटाइप क्या मिलेगा, म्यूटेंट फिनोटाइप में सीक्वेंस वाइज लिखी हूँ, जिस सीक्वेंस में फ्लावर में दिखने को मिलेगा, that is sepal, sepal, carpel, carpel. और अफेक्टेड पार्ट कौन सा होगा, affected affected part, affected part कौन सा होगा जो नहीं बना, that is stamen and sorry affected part जो है that is petal and stem, ठीक है, ओके। चलो अब थर्ड क्लास जीन को म्यूटेट करते हैं। क्लास C mutated, class C को म्यूटेट कर देते हैं। क्लास सी को अगर आप म्यूटेट करते हो तो सीधी सी बात है क्लास ए तो नॉर्मल ही रहेगा, तो ए का ए एक्सप्रेस करेगा, हेंस सेपल बनेगा। सेकेंड रोल भी नॉर्मल रहेगा क्योंकि वहां पे क्लास सी एक्सप्रेस नहीं करता है, तो ए प्लस बी एक्सप्रेस करेगा और पेटल बनेगा। थर्ड में जो है क्योंकि बी और सी एक्सप्रेस करते थे, अब सी की जगह बी ले लेगा तो बी प्लस ए एक्सप्रेस करेगा, और आपको पता है बी प्लस ए क्या बनाता है, पेटल्स बनाता है, जैसा सेकेंड रोल में बना है। और फोर्थ रोल में सी बनता है लेकिन सी नहीं है तो उसकी जगह पे ए आ जाएगा और ए सेपल बना लेगा। तो इसका म्यूटेंट फिनोटाइप, म्यूटेंट फिनोटाइप क्या मिलेगा, म्यूटेंट फिनोटाइप मिलेगा सेपल पेटल पेटल सेपल, ठीक है। अफेक्टेड पार्ट जो है, अफेक्टेड आपको मिल सकता है that is stamen and carpel, यानी जो मेन रिप्रोडक्टिव पार्ट है मेल एंड फीमेल का वही गायब रह जाएगा। क्लियर? चलो अच्छा, अगर हम डबल म्यूटेंट करें तो, कंबाइंड म्यूटेंट करें तो, कंबाइंड म्यूटेंट मान लीजिए क्लास ए बी दोनों ही एक साथ म्यूटेट कर दिया, ठीक है। तो जरा देखिए कैसे होगा इसको, अगर हम लिख दो क्लास ए एंड बी दोनों म्यूटेट कर दिया तो देखिए फर्स्ट रोल में ए आ रहा था, ठीक है, सेकेंड में ए प्लस बी था वाइल्ड टाइप में, थर्ड में बी प्लस सी था एंड फोर्थ में सी था। ये किसका केस है, ये है क्या, ये है वाइल्ड टाइप। लेकिन ए और बी दोनों म्यूटेट करने का मतलब क्या है, ए यहाँ से हटा तो इधर पे सी आएगा, ए यहाँ से हटा तो सी आएगा और बी भी हट गया, ठीक है, यहाँ से बी भी हट गया तो अकेला सी बच गया और यहाँ पे भी सी, यानी इस म्यूटेशन केस में ये जो ए प्लस बी, मैं यहाँ पे ट्रायंगल लगा रही हूँ, ट्रायंगल का मतलब होता है अक्सर म्यूटेटेड केस, ठीक है। तो ए प्लस बी जो डबल म्यूटेंट होंगे यहाँ पे, इसके केस में सारे रोल में सी क्लास एक्सप्रेस करेगा एंड यहाँ पे क्या बनेंगे, कार्पल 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 कार्पल।
ठीक है, का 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 का। चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। अगर मैंने B plus C को म्यूटेट किया तो वाइल्ड टाइप हमको पता है क्या होगा। वाइल्ड टाइप के केस में जो है पहले रोल में A express कर रहा था, सेकंड में A plus B कर रहा था, थर्ड में B plus C कर रहा था एंड फोर्थ में C कर रहा था, राइट। तो हमें इसमें से किसको डबल म्यूटेट करना है, डबल म्यूटेंट है ये भी, यहाँ पे B और C mutate हुए हैं, तो B यहाँ से हट जाएगा, इधर से B हट जाएगा, इधर से C हटेगा तो इसकी जगह पर A आ जाएगा और यहाँ पे भी A आ जाएगा। यानी सारे ही रोल में अगर आप म्यूटेट करते हो C plus B को, ठीक है, तो सारे ही रोल में A express करेगा, यानी सेपल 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 सेपल, ठीक है, क्लियर, हाँ जी। और अगर थर्ड की बात कर लेते हैं, थर्ड वाला इसकी बात कर लेते हैं, इस केस में वाइल्ड टाइप बना लेते हैं पहले, A A plus B, B plus C and fourth में सी। तो यहाँ पे कौन म्यूटेट हुआ है, यहाँ म्यूटेट हुआ है ए एंड सी, यहाँ से अच्छा ए एंड सी एक्सप्रेस हुआ है, ठीक है, म्यूटेट हुआ है। तो देखिए एक साथ म्यूटेट हुआ है, ए जहां म्यूटेट हुआ वहां पे सी तो आ नहीं सकता क्योंकि सी भी म्यूटेट है, यहाँ से ए चला गया, अब बी बेचारा अकेले काम नहीं करता है, ठीक है, यहाँ से सी चला गया, सी की जगह ए नहीं आ सकता है क्योंकि दोनों दोनों जो एंटागोनिस्ट है वो दोनों के दोनों म्यूटेट हो गए हैं एक साथ, ठीक है, और यहाँ से सी आ गया, तो बचा हुआ है बी और बी अकेले काम नहीं करता है। तो ऐसे केस में ऐसे केस में क्या होता है, जहां पे ए प्लस सी हो जाएगा वहां पे जो है जो लीफ होगा, लीफ लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा, जो कि आपको फ्लावर फॉर्म में अरेंज्ड मिलेगा, मतलब कि लीफ ही रहेगा बट फ्लावर जैसा दिखेगा। रुकिए पिक्चर मैं दिखा देती हूँ, I think मेरे पास कोई पिक्चर होगी, मतलब मोर और लेस सिमिलैरिटी शो करेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये लीव्स हैं, लेकिन ये लीफ फ्लावर फॉर्म में खुद को अरेंज करके रखी है, लेकिन ये फ्लावर है नहीं, इसलिए कभी कभी हम इसे सूडो फ्लावर भी कहते हैं, यानी एक झूठा फ्लावर जिसमें पत्तों ने खुद को अरेंज करके रखा है ऐसे फॉर्म में, मानो कि वो फ्लावर के पेटल्स हों, but these are not at all flower. ये लीव्स हैं जिन्होंने सिर्फ खुद को जो है आ, मतलब एक तरीके से फ्लावर फॉर्म में अरेंज कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे लीफ लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगा।
ओके, ये जो ओरिजिनल फ्लावर है वो नहीं बने, क्योंकि ये जो तीनों जीन्स हैं, ये तीनों जीन अगर काम नहीं करेंगी तो कैसे बनेंगे, ठीक है। समझ में आ गया कंबाइंड म्यूटेशन का केस भी? ओके, चलो अब जो मैंने आपको कंसेप्ट गेन कराया अब उसको विजुअलाइज करते हैं, ठीक है। थोड़ा सा पिक्चर्स, कलरफुल पिक्चर देखते हैं, बहुत सारी पिक्चर्स हैं, देख के आपको आनंद आएगा। जैसे कि पहला पिक्चर देखिए, पहला पिक्चर क्या है? पहले पिक्चर को अगर आप देखते हैं that is a को, तो it is a wild type flower, wild type flower जिसमें normally class A B C gene present है, ठीक है। जो बी क्लास है, सॉरी जो बी पिक्चर है, this is a A P two mutant, A P two mutant, A P two mutant मतलब ए पी टू म्यूटेंट मतलब किस क्लास में म्यूटेशन हुआ है, that is in a class A gene, ठीक है। तो ये ए क्लास जीन का म्यूटेंट केस है, तो ए क्लास जीन में म्यूटेशन होगा तो सिर्फ और सिर्फ क्या बनेगा, that is only carpel and stamen बनेंगे, that is carpel stamen stamen carpel, तो वही बने, देखिए कार्पल स्टेमन स्टेमन कार्पल, ठीक है। तो ये दो ऑर्गन, ये दोनों सिर्फ ऑर्गन बनेंगे, वो भी चार रोल्स में बनेंगे। यहाँ पे जो सी पिक्चर है, सी में क्या हुआ है, पी आई म्यूटेंट है, this is a P I mutant. P I mutant का मतलब बी क्लास में म्यूटेशन। तो कभी कभी क्या किया जाता है, ए क्लास बी क्लास नाम मेंशन करके नाम को लेके मेंशन कर दिया जाता है, बोल दिया जाता है A P one mutant, that is a class A mutant, A P two mutant again class A mutant, A P three mutant class B mutant हो गया वो, पी आई म्यूटेंट अगेन वो क्लास बी म्यूटेंट हो गया, agamous mutant class C mutant. तो कभी जीन के नाम पे म्यूटेंट का नाम मेंशन होता है, कभी क्लास के नाम पे होता है, तो इसको लेके कंफ्यूज नहीं होना है, सबका मतलब एक ही है, ठीक है। अब पी आई म्यूटेंट होगा तो क्या होगा, इसमें क्या बनेगा, इसमें आपको सेपल एंड कार्पल देखने को मिलेगा चारों रूल्स में, that is sepal sepal carpel carpel, जो कि आपको पिक्चर कुछ ऐसी नजर आएगी, ठीक है। डी क्लास जो है, this is a agamous mutant, A G mutant है, एजी म्यूटेंट। आपको पता है अब एजी म्यूटेंट है तो किसमें म्यूटेशन हुआ है, क्लास सी में म्यूटेशन हुआ है। अब क्लास सी में म्यूटेशन है तो सीधी सी बात है, इस केस में क्या होगा, इस केस में कार्पल तो बनेगा नहीं, ठीक है, तो कार्पल का एब्सेंस रहेगा, तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, that is sepal देखने को मिलेगा एंड पेटल्स देखने को मिलेगा।
तो जहां पे स्टेमन एंड कार्पल फॉर्म हो सकते थे वहां भी आपको सेपल एंड पेटल्स देखने को मिलेगा। मैंने यहाँ सीक्वेंस में नहीं लिखा है like sepal petal petal sepal, ऐसे नहीं लिखा है क्योंकि वो रिपीटेशन में ही तो आ रहा है। सीक्वेंस आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, तो मैं बस ऑर्गन लिख रही हूँ कि कौन सा बनेगा। क्लियर? कैसे ये फ्लावर दिखेंगे म्यूटेंट केस में, ये भी क्लियर हो गया। और भी पिक्चर होंगी, रुकिए देखती हूँ। ओके चलो अब बात करते हैं म्यूटेशन केस की। एक जो म्यूटेशन केस हमने बात किया वो था single mutant and double mutant, combined mutant हमने देखा, ठीक है। अब जरा सा थोड़े से और एडवांस लेवल के म्यूटेशन केस को समझते हैं। जब क्वेश्चन आपके सिंगल एंड डबल म्यूटेंट से आता है, क्वेश्चन सॉल्व करना बहुत ईजी हो जाता है, लेकिन जहां पे थोड़ी बहुत चेंजेस कर दिए जाते हैं वहीं पे वो क्वेश्चन कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ चला जाता है। तो we will try our best कि जितना हम कर सकते हैं उतना हम समझ पाए। तो म्यूटेशन केस केस को थोड़ा सा डिटेल में हम स्टडी करते हैं। जैसे कि प्लांट जिनमें ए पी टू म्यूटेशन होता है, obviously they will lack sepal and petal, ये हमको पता है, ये जस्ट अभी हमने देखा भी है। Plant bearing A P three and P I mutation produce sepal instead of petal in the second row and carpel instead of stamen in the third row. अच्छा, ये स्टेमन ये स्टेटमेंट मैंने क्यों लिया, जबकि मैं ये तो समझा भी चुकी हूँ। ये स्टेटमेंट मैंने इसलिए लिया क्योंकि भले हम बहुत ईजिएस्ट वे में समझ जरूर रहे हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन सा रोल किसके द्वारा रिप्लेस किया जा रहा है। इसीलिए ये स्टेटमेंट ऐड किया है ताकि आपको पता चल सके कि एग्जाम में ऐसे स्टेटमेंट बन के आ सकते हैं। हमने क्या किया, हमने कहा ये म्यूटेट हो गया, सेपल सेपल पेटल पेटल बनेगा, ठीक है। लेकिन आपको ये भी ध्यान देना है कि किस रोल को किस रोल ने रिप्लेस किया। क्या हुआ, बैकग्राउंड नॉइस आ रहा है।
Is it fine now? Is it fine now? Starting से तो ठीक चल रहा था, अचानक से क्या? एक घंटे से तो पढ़ा रही हूँ, ठीक ही चल रहा था। Is it fine? जब आप बोल रही हैं तब हो रहा है। Let me check. जब आप बोल रही हैं तब हो रहा है। चेक। रुकिए, मैं एक बार ना वो करती हूँ, रीस्टार्ट करती हूँ क्लास को, ठीक है? कुछ सेकंड के लिए ब्लैक स्क्रीन होगी, मैं रीस्टार्ट करती हूँ तब तक ठीक हो जाए, क्योंकि मेरी तरफ से कोई डिस्टर्बेंस नहीं आ रहा है। आई I mean mean, जब मैं बोल रही हूँ और अपने मोबाइल में सुन रही हूँ, मुझे कोई डिस्टर्बेंस सुनाई नहीं दे रहा है। अब आप लोग को दे रहा है तो let me refresh my network. Yes, is it fine now? Yes, अब ठीक है। ओके फाइन। तो उम्मीद करती हूँ जो मैं बता रही थी, ये जो सेकंड स्टेटमेंट मैंने रखा है वो क्यों रखा है, क्योंकि आपके सामने स्टेटमेंट ऐसे बन के आ सकते हैं। जैसे कि हमको पता है कि अगर बी क्लास में म्यूटेशन होता है तो हमें जो फिनोटाइप देखने को मिलता है वो मिलता है that is sepal. इसके अलावा car sepal sepal carpel carpel ऐसे मिलता है, राइट। यानी जहाँ पे सेपल, पेटल, स्टेमन, कार्पल था, वहां पे क्लास बी म्यूटेट होने की वजह से हमको सेपल, सेपल, कार्पल, कार्पल मिलता है। तो अब स्टेटमेंट कैसे चलाएगा देखिए, इसमें तो कोई चेंज नहीं है, इसमें भी कोई चेंज नहीं है, ठीक है। ये है वाइल्ड टाइप, ये है mutant that is class B, right. Change कहाँ है? तो स्टेटमेंट कैसे बन सकता है, the second roll petal has been replaced by sepal and the third roll stamen has been replaced by carpel. ऐसे स्टेटमेंट आ सकते हैं। तो इस स्टेटमेंट के लिए भी आपको रेडी रहना है। ऐसा नहीं है कि जिस जितने इजीएस्ट तरीके से हमने पढ़ा है वैसे ही क्वेश्चन आए, ठीक है, ऐसे भी आ सकता है। या फिर और कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए क्या बोल देगा, the second roll petal has been replaced by the expression of class A gene, क्योंकि यहाँ पर म्यूटेड केसेस में क्लास ए और यहाँ पे अकेले क्लास सी एक्सप्रेस कर रहा है। तो क्वेश्चन को कैसे भी घुमाया जा सकता है, लेकिन अगर आपने स्टेट अगर आपने चैप्टर को अच्छे से समझा है तो आपको पता है कि ये सिर्फ क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमाई जा रही है, कंसेप्ट वही का वही है। चाहे बोले कि पेटल सेपल से रिप्लेस हो गया, चाहे बोले कि सेकेंड रोल क्लास ए के एक्सप्रेशन से रिप्लेस हो गया, instead of A plus B both, ठीक है। होपफुली ये चीज क्लियर हो रही होगी कि क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि कभी भी स्टेटमेंट जब आए क्वेश्चन का तो आप उसमें कंफ्यूज ना हो, स्पेशली वो बच्चे जिनका थोड़ा सा इंग्लिश के मामले में थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन या फिर अंडरस्टैंडिंग वीक है, ठीक है। ओके, अगला देखते हैं, plant homozygous for the A G mutant lack both stamen and carpel. अगर एजी में म्यूटेशन होता है किसी भी तरीके का तो हमको पता है स्टेमन कार्पल दोनों गायब हो जाते हैं, सिर्फ सेपल पेटल बनता है। अभी अभी हमने पिक्चर भी देखा, ठीक है। Because mutation in these genes changes the floral organ identity without affecting the initiation of flower, they are by definition और homeotic genes. क्योंकि किसी भी जीन में म्यूटेशन हो, वो म्यूटेशन फ्लावर के इनिशिएशन को नहीं रोकता, यानी फ्लावर के बनने की जो सबसे पहला इनिशियल स्टेप होता है उसमें हैम्पर नहीं करता है, चाहे कोई भी जीन का म्यूटेशन हो। इसीलिए फ्लावर बनता जरूर है, उल्टा पुल्टा बन जाता है, ठीक है, कुछ भी बना दे रहा है लेकिन बन जरूर रहा है, because it is not hampering the initiation of flowering, ठीक है। सो, अब देखिए ये एक नया म्यूटेशन केस है। In a quadruple mutant, quad quad word का मतलब क्या होता है, tri, quad, quad means four, right. तो क्या बोला है, in a quadruple mutant Arabidopsis plant, A P one, A P two, P I या एगमस, पी आई या ए पी थ्री में से कोई भी एक एंड एगमस, तो हो गए चार टोटल, ठीक है। A P one, A P two, A P three या फिर पी आई एंड एगमस, तो ये हो गए चार जीन। तो इन चारों जीन को अगर एक साथ आप म्यूटेट कर देते हो, the floral meristem no longer produce floral organ but rather produce a green leaf like structure. तो जब क्वाड्रुपल म्यूटेंट का केस आएगा तो उस केस में जो फ्लोरल मेरिस्टेम है वो फ्लावर ऑर्गन प्रोड्यूस ना करके सिर्फ और सिर्फ क्या प्रोड्यूस करेगा, लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रोड्यूस करेगा, जो कि अभी अभी हमने पिक्चर के फॉर्म में यहाँ पर देखा था। ये देखिए, ये है क्वाड्रुपल म्यूटेंट का एग्जाम्पल, जिसमें A P one, A P two, A P three या फिर पी आई या एंड एगमस, ये जो है एक साथ चारों के चारों म्यूटेट हो गए हैं, ठीक है। यानी और सिंपल भाषा में कहूं तो ए सॉरी ए अरे यार ए बी सी तीनों के तीनों क्लास ही म्यूटेट हो गया है, तो उस केस में हमको ऐसा लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है। क्वाड्रुपोल के केस में हमको ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। उम्मीद करती हूँ ये चीज क्लियर हो गई होगी। Okay, this experiment result show that the leaves are ground state of organ produced by shoot meristem and that the activity of additional genes such as A P one, A P two are required to convert the leaf-like ground state organ into the sepal, petal, stem and pistil. तो इन सारे एक्सपेरिमेंट से क्या पता चलता है कि जो लीफ है वो ग्राउंड स्टेट ऑर्गन है, यानी कि अगर आप किसी जीन्स को वहां एक्सप्रेस नहीं होने दोगे तो वहां पे हमको लीफ सिर्फ डेवलप होते हुए मिलेगा, लेकिन उस लीफ की जगह पे आपको फ्लावर लेकर आना है तो आपको एडिशनल जीन एक्सप्रेस करवाने पड़ते हैं, जैसे कि हो गया यहाँ पे हमने A B C class genes में देखा। तो जब A P one, A P two gene जो कि मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन है एंड ऑर्गन आइडेंटिटी जीन दोनों हैं, तो जब ये A P one, A P two meristem identity gene के फेज में एक्टिवेट होती हैं तब ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर जो कि ग्राउंड स्टेट है उसको वो फिर ऑर्गन में कन्वर्ट करना शुरू कर देती हैं, जैसे कि हो गया पेटल, स्टेम, सेपल, स्टेमन या फिर कार्पल, ठीक है। तो ये म्यूटेशन केस उम्मीद करती हूँ सबको क्लियर हो गया होगा। कुछ नया म्यूटेशन के बारे में हमने यहाँ कुछ खास बात नहीं की है, क्वाड्रुपल म्यूटेंट ही है जो कि नया नाम सुनने को आपको मिला और ग्राउंड स्टेट के बारे में पता चला, बाकी तो हमको पता ही था जो हमने यहाँ पे स्टेटमेंट वाइज देखा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
ओके, तो ये है एबीसी मॉडल की समरी। हमारा एबीसी मॉडल डन हो जाता है। एबीसी मॉडल में यहाँ पे मैंने वाइल्ड टाइप बता के रखा है। क्लास ए म्यूटेशन का मतलब हो गया A P one A P two दोनों में से कोई भी म्यूटेंट कहला सकता है। क्लास बी म्यूटेंट होने का मतलब हो गया A P three P I दोनों में से कोई भी म्यूटेंट हो जाए, हमको म्यूटेंट फिनोटाइप यही मिलेंगे, ठीक है। क्लास सी ए जी होगा जिसमें कि हमको म्यूटेंट फिनोटाइप मिलेंगे। ओके, <clears throat> चलिए अब क्वार्ट्रेट मॉडल के बारे में पढ़ते हैं। क्वार्ट्रेट, ठीक है, क्वार्ट आ गया यहाँ पे फिर से, चार चार यानी A B C E model. तो A B C E model में क्या किया गया, जब आगे थोड़ी सी और स्टडी हुई तो पता चल गया कि ए बी सी जो है उसके साथ कुछ और भी क्लासेस ऑफ जीन है जो कि पार्टिसिपेट करती हैं। अभी तक ए बी सी मॉडल के अनुसार हमको पता है कौन सा ऑर्गन कौन सा जीन्स क्या बनाता है, ठीक है। लेकिन A B C E model की बात करें तो हमारे पास एक नई जीन इंट्रोड्यूस हो जाती है जो कि है क्लास ई जीन। अब ये क्लास ई जीन क्या करती है, तो ये ई क्लास जीन जो है अलग से फंक्शन परफॉर्म नहीं करती है। पता चला कि ये सारे जो जीन है ए बी सी जीन, इन सभी के साथ रहकर अभी जो ये एक्सप्रेस कर रहे हैं उसको एक्सप्रेस करवाने में मदद करती है। और क्लास ई जीन में या क्लास ई में जो जीन्स आते हैं उनका नाम है सेपलाटा जीन्स। चार सेपलाटा जीन है, sep one two three four, ठीक है। तो बाकी ए क्लास जीन में तो वही जीन है जो अभी तक हम पढ़ते हुए आ रहे हैं, गोज विथ बी सी। और ई क्लास जीन में मल्टीपल सेपलाटा जीन होती है जिसको कि हम सेप वन से लेके फोर तक देखते हैं। So sep protein together with protein produce the A B C gene are required to specify the floral organ identity. Sep genes are functionally redundant, ठीक है। सेप जीन जो है यहाँ पे उनका फंक्शन थोड़ा रिपीटेड मैनर में होता है। In their control of floral four floral organ that is sepal, petal, stem and carpel. So E play a major role in the formation of floral organ and is conversely allied to the A B C function. कैसे अलाइड करती हैं जरा सा देखिए, पिक्चर देखेंगे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ये रहा A B C E model का एक तरीके से पिक्चर, ठीक है। अब आप ध्यान दे सकते हैं यहाँ पे कि ये रही बी, ठीक है, ये रहा ए क्लास, ये रहा सी क्लास, बस हमने नीचे पूरा एक बेस में ई बैठा दिया। तो अब इस पिक्चर को देख के आपको आइडिया लग जाएगा कि क्लास ई जीन सभी रोल में एक्सप्रेस होंगे, यानी जहां पे पहले अकेले ए क्लास एक्सप्रेस होके सेपल बना रहा था, अब क्वार्ट्रेट मॉडल में वहां पे ए प्लस ई आ जाएगा। जहां पे सेकेंड रोल में ए प्लस बी एक्सप्रेस होके पेटल्स बना रहे थे, अब क्वार्ट्रेट मॉडल में A plus B plus E आ जाएगा।
थर्ड लेयर, थर्ड रोल में जहां पे हम स्टेमन का फॉर्मेशन देख रहे थे, जहां पे B plus C express हो रहे थे, वहां पे B plus C plus E express होगा। और लास्ट रोल में जहां पे अकेला C express हो रहा था, अब वहां पे C plus E express होगा और कार्पल बनाएगा। ठीक है, तो रोल वन में हमको class A and class E का एक्सप्रेशन मिलेगा, रोल टू में हमको class A, class B and class E का एक्सप्रेशन मिलेगा, रोल थ्री में हमको class B, C and E का एक्सप्रेशन मिलेगा और फोर्थ रोल में हमको क्लास सी एंड ई का एक्सप्रेशन। ये पिक्चर आपको सब कुछ क्लियर कर दे रही है। जैसे कि ये सेपल जो है ए प्लस ई के कॉम्बिनेशन से बन रहा है, ये बन रहा है A plus B plus E के कॉम्बिनेशन से, ये बन रहा है B plus C plus E के कॉम्बिनेशन से, ये बन रहा है सी प्लस ई के कॉम्बिनेशन से। कुछ अलग नहीं किया हमने, हमने सबके साथ ई को जोड़ दिया है। क्लियर? यस, सब में ई ऐड हो जाए। अब चलिए ई के बारे में थोड़ी उसकी जन्म कुंडली को देख लेते हैं। ई के बारे में क्या कहना है, क्या चीज़ सामने आई। ठीक है, तो ये भी एक क्वार्टेट मॉडल ही है जिसमें आपको ए बी सी क्लासेस पता चल रहा है कि कैसे और क्या क्या एक्सप्रेस हो रही है। Okay, so since A, B and C genes were identified, another class of floral homeotic genes, the class E gene has been discovered. तो जब initially A B C model हमारे पास था, बाद में ई क्लास जीन की डिस्कवरी हुई। Mutation in three of the other gene identified in the mutant screen for floral homeotic mutant, that is agamous like three, that is A G L one two three, produce only a subtle phenotype when mutated individual. <clears throat> तो देखने को मिला कि शुरुआत में जब इनकी डिस्कवरी हुई ना, तो इनको नाम दिया गया एगमस लाइक, ठीक है, यानी ए जी एल जीन, और इसकी वैरायटी हमको मिली थी तीन, वन से लेकर थ्री तक, तो A G A G L one two three. और देखने को ये मिला कि जो इसका म्यूटेशन केस है, इंडिविजुअली म्यूटेट जब ये हो रहा है तो हमको बहुत ड्रास्टिक इफेक्ट देखने को नहीं मिल रहा था। However the flower of A G L one two three triple mutant, यानी अब तीनों को एक साथ म्यूटेट कर दिया। Triple mutant consisted of sepal like structure only. लेकिन जब ट्रिपल म्यूटेंट देखा गया कि तीनों के तीनों जीन को अब एक साथ एक्सप्रेस कर दो, तो पता चला कि उस टाइम पे जो है सिर्फ प्लांट में जहां पे फ्लावर होना चाहिए था वहां पे सिर्फ सेपल लाइक स्ट्रक्चर मिल रहा है।
Suggesting that the subtle phenotype previously observed in the three individual mutated A G L gene were due to the functional redundancy. तो पता चला कि शुरुआत में जब इनमें म्यूटेशन हुआ तो ज़्यादा डिफरेंस फिनोटाइप में देखने को इसलिए नहीं मिला क्योंकि हम इंडिविजुअली हर एक जीन को म्यूटेट कर रहे थे और इनका फंक्शन रिडंडेंट है, यानी ये एक दूसरे के जैसा ही फंक्शन करती हैं। तो अगर आप एक को हटा दोगे तो दूसरा उसकी कमी पूरी कर दे रहा था। इसीलिए जब इनको इंडिविजुअली म्यूटेट किया गया तो हमको कोई <clears throat> drastic mutant phenotype देखने को नहीं मिला। लेकिन जब इन तीनों को एक साथ म्यूटेट कर दिया गया, यानी ट्रिपल म्यूटेंट कर दिया गया, तो इनका प्रेजेंस ही गायब हो गया। एंड that is why जो हमको स्ट्रक्चर मिला उस म्यूटेंट का या जो उसको फिनोटाइप मिला वो था sepal like structure. Because of the sepal rich phenotype, क्योंकि म्यूटेड केसेस केस में हमको सेपल रिच फिनोटाइप मिला of the triple mutant, the three A G L gene were renamed as a sepalata one two three. इसीलिए क्योंकि म्यूटेशन केसेस में इस जीन ने, जिसको हम पहले ए जी एल जीन के नाम से जानते थे, उस जीन ने म्यूटेशन केस में सेपल लाइक स्ट्रक्चर फॉर्म किया अपने ट्रिपल म्यूटेंट केस में, तो इसीलिए इस जीन को रीनेम कर दिया गया और दोबारा से इसका नामकरण करके नाम रख दिया गया sepalata gene, sepalata one two three, and were added to the A B C model as a class E gene, और इसको क्लास ई जीन बना के एबीसी मॉडल में ऐड कर दिया गया। ठीक है। सो अनदर सेपलाटा जीन जो कि बाद में सामने आया, that is sepalata four, is required redundantly with the other three sepalata genes to confer the sepal identity. फिर बाद में पता चला कि एक्चुअल में टोटल तीन सेपलाटा नहीं है, चार सेपलाटा हैं, जो कि अगेन एक साथ मिलकर रिडंडेंट फंक्शन करते हैं, रिपीटेड फंक्शन करते हैं, and contribute to the development of other three organ type. और सेपल के अलावा बाकी तीन ऑर्गन जैसे कि हो गया पेटल, स्टेमन, कार्पल बनाने में मदद करते हैं along with the class A B C gene. Sepal quadruple mutant, अब क्या आया, सेपल क्वाड्रुपल म्यूटेंट की बात कर रहा है। Sepal quadruple mutant show a conversion of all floral organ type into a leaf-like structure similar to the A P one, A P two, A P three, P I, A G quadruple mutant. यानी अब क्या कहा गया कि आप चारों सेपलाटा जीन को एक साथ म्यूटेट कर दो, यानी क्वाड्रुपल म्यूटेंट क्रिएट कर दिया गया सेपलाटा जीन के लिए। तो अगेन क्या मिलेगा, अगेन हमको पूरा लीफ लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा, जैसा हमको एबीसी मॉडल का जो जीन्स थे उसके क्वाड्रुपल म्यूटेंट में जैसा हमको फिनोटाइप मिल रहा था सेम वैसा ही फिनोटाइप मिलेगा, that is leaf like structure. तो आप चाहे सेपल का क्वाड्रुपल म्यूटेंट लेके आओ या फिर एबीसी के जो जीन्स हैं उनके क्वाड्रुपल म्यूटेंट लेके आओ, दोनों का म्यूटेंट फिनोटाइप एक ही मिलेगा। Expressing class E gene in combination with A and B gene, it is possible to convert both cotyledon and vegetative leaves into the petals. So A B C E model was formulated based on the genetic experiment in the Arabidopsis and Antirrhinum.
तो यहाँ के यहाँ पे जो है स्नैपड्रैगन एंड एराबिडोप्सिस दोनों पे स्टडी करके जो है A B C E model को सामने लेकर, ठीक है। तो ये चीज क्लियर हो गई, क्लास ई जीन कहाँ से प्रकट हुई, राइट, ये है क्या, इसके जीन्स के नाम क्या क्या हैं, ये म्यूटेट हो गई तो क्या करेगी। तो जब तक हम ए बी सी ई जान पढ़ रहे थे, अगर क्वेश्चन आपको A B C E model से आता है, गलती से भी, सॉरी ए बी सी model से आता है, तो गलती से भी ई का कंसेप्ट वहां पे आप नहीं लगाएंगे, जबरदस्ती का एक्स्ट्रा कंसेप्ट नहीं लगाना है। अगर क्लास ई के बारे में मेंशन है तब ई वाला कंसेप्ट लगाना है, क्योंकि मत भूलिए मैं आपको तीन मॉडल पढ़ा रही हूँ, एक है नॉर्मल और दो है एडवांस। क्वेश्चन किस पे आता है उसके बेसिस पे आपको क्वेश्चन को छेड़ना है। क्लियर? <clears throat> Okay fine, तो ये हो गया। यहाँ पे मैंने कुछ एक्सप्लेनेशन भी डाल के रखे हैं, इसको आप लोग एक बार प्लीज गो थ्रू कर लीजिएगा एबीसी मॉडल के प्रोटीन के बारे में। एबीसी ई मॉडल हमने देख लिया क्वार्टेट मॉडल में कैसे काम करता है, और इसका पिक्चर कुछ इस तरीके से है, ठीक है। तो जो हमने एबीसी मॉडल पढ़ा था उसी में बस आपको हर जगह ई ऐड कर देना है। ये पिक्चर जो यहाँ पे समझाया है this is a best representation जिसके थ्रू आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको बनाना चाहें तो आप ऐसे बना सकते हैं, class B, class A, class C, सबके नीचे क्लास ई, ठीक है। ये इस तरीके से आपके पास टी नेट चला आएगा, जैसा हमने पढ़ा था ए बी सी के बारे में, का पूरा का पूरा जो है उसमें एक और लेयर हमने ऐड कर दिया सबसे नीचे, that is class B, ठीक है जी पायल जी बिल्कुल। अब समझते हैं model that is A B C D E model, ठीक है। सारी ना स्लाइड इधर उधर कैसे हुआ, ये डांस कर रही थी शायद ये स्लाइड्स आपस में। ओके, तो अब क्या किया गया, अब एक अलग से एक और क्लास ऑफ जीन लेकर आया गया, डी क्लास, ठीक है। तो डी क्लास जीन को अब ऐड कर दिया गया। तो इसमें बहुत कुछ ई जैसा बहुत कुछ लफड़ा नहीं है, हाँ, लेकिन कुछ मैं पेपर से आपको कुछ म्यूटेशन केसेस जरूर पढ़ाऊंगी। तो हमको पता है ए क्लास अकेला जीन क्या करता है, सेपल बनाता है, B A plus B petals बनाता है, बी प्लस सी स्टेमन बनाता है, सी अकेला कार्पल बना रहा था। फिर हमने ई को देखा कि ई सभी के साथ मिलके जो वो बना रहे हैं उसको बनाने में मदद कर रहा है।
इसके बाद आया डी। डी क्या कर रहा है? डी ओव्यूल को डेवलप करवाने में मदद कर रहा है। तो डी का लोकेशन अलग से नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ओव्यूल जब भी आप बात करते हो तो ओव्यूल सबसे अंदर की तरफ प्रेजेंट रहेगा, राइट। तो इसको किस तरीके से मॉडल में रखा गया, चलिए देखते हैं। यस, तो ये हो गया आपके पास अगला model, that is A B C D E model, right. तो इसको देखिए किस तरीके से रखा गया है। ए बी सी ई जैसे रखे थे वैसे के वैसे ही इनको रख दिया गया, कोई छेड़खानी नहीं की गई। बस क्लास ई क्लास सी के साथ क्लास डी को यहाँ पे जोड़ दिया गया, क्योंकि अगर आप यहाँ पे ओव्यूल्स की बात करते हो तो ऑब्वियसली वो सबसे अंदर की तरफ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। That should be a combination of class C, right. Ovule का लोकेशन क्या होगा, कार्पल का लोकेशन क्या होगा, ये सब आपको पढ़ाया गया है डेप बायो में। तो अब ये कैसे और क्या बनाएंगे देखिए। अब देखिए सेपल्स कैसे बनेगा। सेपल बनेगा ए प्लस ई जीन के कॉम्बिनेशन से, जो कि आपको देखने को मिल रहा है, राइट, ए और ई के कॉम्बिनेशन से। पेटल कैसे मिल रहा है? पेटल मिल रहा है ए बी एंड ई के कॉम्बिनेशन से। स्टेमन कैसे मिल रहा है? स्टेमन मिल रहा है आपको B plus C plus E के कॉम्बिनेशन से। एंड कार्पल आपको कैसे मिल रहा है? कार्पल मिल रहा है आपको सी प्लस ई के कॉम्बिनेशन से। बट ये जो ओव्यूल हमने बोला जिसको कोड कर रही हैं क्लास डी जीन, तो वो अकेले कोड नहीं कर रही हैं, यहाँ पे काम कर रही हैं C plus D plus E class gene. अब ये मॉडल जरा देखिए और अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिए ये कैसे काम कर रही है। अच्छा, ओव्यूल की वजह से कोई नेक्स्ट <clears throat> अलग से रोल यहाँ पर इंट्रोड्यूस नहीं हो, ठीक है, क्योंकि कार्पल के अंदर ही जो है सबसे इनर मोस्ट <clears throat> area में जो है हमको ओव्यूल देखने को मिलेगा, तो वो कोई अलग से एक्स्ट्रा लेयर ऐड नहीं करेगा, फोर्थ लेयर का ही वो पार्ट है। तो यहाँ पे <clears throat> expression में देखिए, यहाँ पे कुछ जीन्स एक्सप्रेस <clears throat> sorry यहाँ पे कुछ जीन्स आपको एक्सप्रेस होती हुई दिखाई गई हैं और कुछ नहीं दिखाई गई हैं। That doesn't mean कि वो यहाँ एक्सप्रेस नहीं हो रही है, क्योंकि ये जो मॉडल है आपको पता है थ्री डी में पिक्चर्स नहीं दिखाया जाता है, इसके पीछे भी जीन्स अवेलेबल होंगी जो कि पिक्चर में विजिबिलिटी में नहीं आ रही हैं। बट इससे ये मत समझिएगा कि जो दिख रहा है सिर्फ वही एक्सप्रेस कर रहा है, नहीं, जिस कैटेगरी में जो जीन आएगी वो वहां पे एक्सप्रेस करेगी, ठीक है, क्लियर। स्निग्धा जी, वही तो मैंने अभी जस्ट कहा कि जो दिख नहीं रहा है उससे ये नहीं समझना है कि वो एक्सप्रेस नहीं हो रहा है, वो एक्सप्रेस हो रहा है, बस पिक्चर में नहीं दिख।
शिखा वेट कीजिए, उस पर भी आएंगे, पहले बताइए <clears throat> ये वाला क्लियर हो गया। अब क्लास डी में कौन सी जीन आती हैं, चलिए ये समझने की हम कोशिश करते हैं। Okay, so class D gene होती हैं ओव्यूल स्पेसिफिक जीन्स, ठीक है, these are the ovule specific genes जिनको कि हमने क्लास डी कहा है, क्योंकि ओव्यूल जो है स्ट्रक्चर है जो कि कार्पल के अंदर पाया जाता है, इसीलिए हमने एक्स्ट्रा रोल ऐड नहीं किया, एक्स्ट्रा लेयर ऐड नहीं किया, क्योंकि ओव्यूल हमें कार्पल के अंदर मिल रहा है, तो हमने कार्पल वाली लेयर को ही, कार्पल वाले रोल को ही थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया है। So class D gene are not strictly speaking a organ identity gene, तो ये कोई स्ट्रिक्टली ऑर्गन आइडेंटिटी जीन नहीं है, although they function in much same way in specifying the ovule, लेकिन इसका function more or less organ specifying जैसा है, लेकिन स्ट्रिक्टली ऑर्गन स्पेसिफाइंग या ऑर्गन आइडेंटिटी जीन में नहीं आती है। So class D activate uh, activities first were first discovered in the petunia. In Arabidopsis, अच्छा अब इसकी जीन्स कौन कौन सी हैं, इसमें कौन कौन सी जीन्स आती हैं, तो इसमें आपकी जीन्स चली आती हैं, जीन्स का नाम है shatter proof one, shatter proof two and seed stick. ये तीनों gene that is S H P one, S H P two and S T K, ये तीनों जीन क्लास डी जीन का पार्ट मानी जाती हैं और ये रिस्पॉन्सिबल है ओव्यूल को डेवलप करवाने में। देखा गया कि जब S T K, S H P one and S H P two triple mutant जब देखा गया, यानी तीनों को एक साथ म्यूटेट कर दिया गया, तो नॉर्मल ओव्यूल फॉर्म नहीं हुई। So in addition to class C and E gene, D gene is also required for the normal ovule. ठीक है, तो that is what mentioned here in the Arabidopsis, the ectopic expression of either the shatterproof one, shatterproof two and seed stick is sufficient to induce transformation of sepal into the carpelloid organ bearing the ovule. अगर आपने सेपल की जगह पर क्लास डी जीन जाके एक्सप्रेस कर दिया तो चांसेस हैं कि सेपल की जगह पे जो है ओव्यूल जो है वो डेवलप होते हुए आपको मिले। Moreover, S T K, S H P one and S H P two triple mutant, they will lack the normal, और इनका ट्रिपल म्यूटेंट में जो है हमको ओव्यूल देखने को नहीं मिलेगा। Thus, in addition, class C E, the class D gene are required for the normal ovule development. ठीक है, आफिया, जब तक हम ए बी सी बोल रहे हैं हम वहां पे ई का नामो निशान नहीं लेंगे, तब हम यही बोल रहे हैं अकेले ए बी एंड सी काम कर रहे हैं। When we are talking about class E gene यानी A B C E model, at that time for a compulsion basis we need to include class E. तब हम ए बी सी ई तीनों के बारे, चारों के बारे में बात करेंगे। And when we are talking about the class A B C D E, तब हम सबके बारे में बात करेंगे, फिर हम उसी के अकॉर्डिंग सबके एक्सप्रेशन को रेगुलेट करेंगे। हाँ जी, अगर ई म्यूटेट है तो मतलब A B C E model के बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। ओके, तो क्लास डी जीन के नाम को याद कर लीजिएगा। इन सभी जीनों में सबसे ज्यादा टफ प्रोनाउंसिएशन और लर्निंग बेसिस पे डी जीन का ही नाम थोड़ा टफ है, जो बच्चे अक्सर भूल जाते हैं। That is shutter proof one, shutter proof two and seed stick. बाकी तो नाम इजी इजी हैं, वो याद रह जाते हैं। ये दोनों नाम, ये तीनों नाम जो है जरा सा देख लीजिएगा। तो ये हो गया क्लास डी जीन के बारे में भी, ठीक है। ओके, अच्छा चलो अब कुछ मैं म्यूटेशन केस बताती हूँ फ्रॉम पेपर, ठीक है। कुछ रिसर्च पेपर से भी कुछ म्यूटेशन केसेस लिए गए हैं ताकि अगर इन केस कल को थोड़ा सा घुमा फिरा के क्वेश्चन आए तो आप आंसर दें। ओके, एक ट्रिपल ट्रिपल म्यूटेंट का तो केस हमने देख ही लिया था। ट्रिपल म्यूटेंट देखा गया एराबिडोप्सिस में, जिसमें कि तीनों की तीनों सेपल जीन जो है वो नहीं प्रेजेंट थे, ठीक है। In which all organ develop like a sepal, तो उसमें जब तीनों ही सेपलाटा जीन एब्सेंट थे तो उस टाइम पे जो ऑर्गन मिला उसमें सिर्फ और सिर्फ सेपल प्रेजेंट था। तो ये किसकी बात कर रही है, ये कौन से मॉडल की बात हो रही है यहाँ पे, फटाफट से बताओ मुझे कौन से मॉडल की बात हो रही है यहाँ पे। That is A B C E model की बात। So the SEPALLATA one two three are class of organ identity gene that is required for the development of petal, stamen, carpel. तो ये क्या करती है, सेपलाटा जीन जो है ये एक तरीके से ऑर्गन आइडेंटिटी जीन जैसा काम करती है, ठीक है। और इनका काम होता है कि ये जो है पेटल, स्टेमन, कार्पल को डेवलप करवाने में मदद कर सकती हैं, क्योंकि इनका म्यूटेशन के सेपल ऑलरेडी बना रहा है, हेंस हम कहते हैं पेटल, स्टेमन, कार्पल बनाने में ये मदद कर सकती हैं। In SEPALLATA one two three triple mutant, the organ in all the role of the flower develop into sepal and the flower development become become indeterminate. In sepal one two three four quadruple mutant, vegetative leaves rather than a sepal develop in all the role of the indeterminate flower. अच्छा, ये भी हमको पता है। Partial loss of S E P gene, partial loss हुआ है, पूरा लॉस नहीं हुआ है फंक्शन का, पार्शियल लॉस हुआ है। Activity lead to the similar defect in the ovule development as observed in the S T K, S H P, S H P two triple mutant. तो अगर क्लास ई जीन में पार्शियल म्यूटेशन होता है, यानी उसका आधा फंक्शन लॉस होके रखता है, तो उस टाइम पे ओव्यूल के डेवलपमेंट में डिफेक्ट चला आएगा। जैसा केस हमको S T K, S H P one and S H P two के ट्रिपल म्यूटेंट केस में देखने को मिल रहा था। तो देखा जाए तो बाकी ये जो तीनों केसेस हैं ये हमने ऑलरेडी अपने जनरल लेक्चर में पढ़ लिया है। हमारे लिए नया म्यूटेशन केस सिर्फ यही था जो कि हमको ये पबमेड से जो पेपर मिला उसमें मेंशन किया। ओके, अच्छा चलो अब यहाँ पे मैं कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन देती हूँ। वैसे तो बहुत सारी जीन्स हैं, लेकिन आजकल इस जीन से क्वेश्चन आने लगे हैं, ठीक है। तो ये हमारा लास्ट स्लाइड होगा, इसके बाद we will be done with A B C model. कहानी क्या है देखिए, जीन्स बहुत सारे हैं जो फ्लावरिंग करवा रहे हैं, ठीक है। हमने आज कितने जीन्स देखे, जरा सा नाम बताइए कमेंट सेक्शन में। हमने देखा leafy gene, cauliflower gene, A P one gene, A P two, A P three, P I, AGAMOUS देखा, सेप जीन देखा और एस टी के देखा, एस एच पी वन देखा, एस एच पी टू देखा। इसके अलावा हमने एस ओ सी वन एक एक जगह पे पढ़ा, सी ओ पढ़ा, और कोई पढ़ा हमने आज? हमने ये सारी जीन्स पढ़ी है, राइट। और कोई जीन्स पढ़ी नहीं। और एक मैट्स बॉक्स, मैट्स फैमिली पढ़ा, मैट्स फैमिली देख लीजिए, ये सब जीन्स हैं। तो तो कोई एडिशनल जीन्स नहीं पढ़ी हमने। यस, ठीक है। ज़्यादातर जीन आपको आज याद भी हो गई होंगी, कहाँ पे कौन काम कर रही हैं। एक साथ भी अगर आप खुद को चैलेंज देना चाहें तो शुरू से स्टार्ट कीजिए कि जो जो जीन्स के मैंने लिस्ट बताए हैं वो क्या क्या काम कर रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ज़रा सा हम इनको डिटेल में, डिटेल मतलब कि टू the point specific तरीके से समझते हैं। तो यहाँ देखिए ये सब जीन्स हैं जो फ्लावरिंग को रेगुलेट करती है, यानी इनकी वजह से फ्लावरिंग में रेगुलेशन आता है। फ्लावरिंग में रेगुलेशन यानी कुछ ऐसी जीन है जो एक्टिवेट करेंगी, कुछ ऐसी जीन है जो फ्लावरिंग को रिप्रेस करेंगी। जो रिप्रेस कर रही हैं फ्लावरिंग को, तो फ्लावरिंग अगर प्लांट में होगा तो उस रिप्रेस जीन को सबसे पहले हमें रिप्रेस करना पड़ेगा, यानी प्लांट में जो सिग्नलिंग चलेगी उसके द्वारा वो जीन रिप्रेस होगा, और जो एक्टिवेटर है उनको एक्टिवेटर फॉर्म में प्रेजेंट रहना पड़ेगा। तो चलिए जरा सा इस चार्ट को समझते हैं। वैसे ये चार्ट जो है आपके होमवर्क के लिए था, बट मैं एक बार समझा देती हूँ ताकि कहीं पे कोई डाउट ना रहे। जैसे कि पहली जीन्स आती है कॉन्स्टेंस जीन। इस जीन के बारे में आप कल भी पढ़ोगे, इस आज तीन बजे भी पढ़ोगे, और इस जीन के बारे में हम फोटोपीरियोडिज्म में भी पढ़ेंगे।
ये जो जीन है ये ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर फैमिली किससे बिलोंग करती है? जिंक फिंगर से बिलोंग करती है। इसका फंक्शन क्या होता है? ये एक्चुअल में लॉन्ग फोटो पीरियड के टाइम पे एक्टिवेट होती है। लॉन्ग फोटो पीरियड का मतलब क्या होता है? जब बहुत ज़्यादा प्लांट को लाइट मिल रही है ना, तो उस टाइम पे ये जीन एक्टिवेट होती है, because ये लाइट स्टेबल जीन होती है। और इसका एक्सप्रेशन क्या होता है? इसका एक्सप्रेशन होता है लीव्स में under a long photo period. जब बहुत लंबे टाइम के लिए प्लांट को लाइट मिल रही होती है तो उस टाइम पे इसका एक्सप्रेशन लीव्स एरिया में होता है। अगली जीन है एफ डी जीन, इसके बारे में भी हम कल पढ़ेंगे, आज तीन बजे पढ़ेंगे। ये बीजी फैमिली से बिलोंग करती है। ये रिसेप्टर माना जाता है फ्लोरिजन का, यानी F D gene can act like a receptor for the florigen factor. और ये एक्टिवेट करती है फ्लावरिंग को ए पी वन को एक्टिवेट करके, यानी एफ डी जीन जो है ए पी वन जीन को एक्टिवेट करके फ्लावरिंग को एक्टिवेट करती है। और इसका प्रेजेंस आपको शूट एपेक्स में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जीन आती है S O C one gene. S O C one gene है suppressor of over expression of constants one. ये देखिए, ये मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती हैं। मैं पहले एक बार समझा लूं, फिर मैं आपको बताऊंगी कि इस चार्ट से कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं। इस चार्ट से बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं और अब बनना शुरू हो गए हैं, ठीक है। तो देखिए, S O C one gene MATS box family से बिलोंग करती है। ये एक्टिवेट करती हैं फ्लावरिंग को, मेनली uh, जो है डाउनस्ट्रीम ऑफ फ्लोरिजन, ठीक है। फ्लावरिंग को एक्टिवेट करने का काम करती है, मतलब कि S O C one gene अगर एक्टिव रहता है तो प्लांट में फ्लावरिंग होता है। और ये प्रेजेंट रहती है प्लांट के लीव्स में एंड एपेक्स एरिया में। नेक्स्ट जीन आती है P I F four gene, ठीक है। P I F four gene that is the phytochrome interacting factor four gene. इस जीन को हम होल्ड पे रखते हैं because ये सेंसरी फोटो biology में आएगा तब मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो जस्ट होल्ड it. इसके बारे में अभी हमें दो दिन में पढ़ने को नहीं मिलेगा, तो मैं नहीं चाहती हूँ कि ओवरफ्लो हो जाए। इस चार्ट को मैं दोबारा से सेंसरी फोटो biology में लेकर आऊंगी, तब वहां समझा दूंगी। नेक्स्ट आता है फ्लावरिंग लोकस सी जीन, ठीक है। फ्लावरिंग लोकस सी जीन को हम शॉर्टकट में बोलते हैं एफ एल सी जीन। ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती हैं और ये फ्लोरल रिप्रेसर है, यानी एफ एल सी जीन अगर किसी में एक्टिवेटेड रहती है तो उस प्लांट वो प्लांट कभी फ्लावर ही नहीं करता है। और इसका प्रेजेंस लीफ एंड एपेक्स में देखा गया है। फिर आती है short vegetative phase S V P gene, ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है और ये रिप्रेस करती है फ्लावरिंग को एट लो टेम्परेचर अगर ये एक्टिव रह गई तो। ये भी लीफ एंड एपेक्स में प्रेजेंट रहती है। फिर आती है एफ एल एम जीन यानी फ्लावरिंग लोकस एम जीन, ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है। इसका भी काम होता है फ्लावरिंग को रिप्रेस करना, लीव्स एंड एपेक्स में इसका लोकेशन होता है। लास्ट आती है लीफी जीन जो कि होती है फ्लोरल मेरिस्टेम आइडेंटिटी जीन और ये लीफी फैमिली से ही बिलोंग करती है और इसका presence mainly shoot apex area में देखा जाता है।
अगली जीन है हमारी जान जानने पहचानने वाली gene, that is Epitala one gene. Epitala one gene क्या है, देखिए Epitala one gene MATS box family से बिलोंग करती है और ये क्लास ए जीन मानी जाती है, होम्योटिक जीन है ये, और ये मेरिस्टम आइडेंटिटी जीन भी है। इसका एक्सप्रेशन जो है फ्लोरल मेरिस्टम में होता है, मेनली रोल वन में होता है। Epitala two gene, Epitala two gene जो है ए पी टू या E R E B P से बिलोंग करती है। This is not a MATS box family gene. ध्यान दीजिएगा, जो पांच जीन हमने पढ़ी थी ए बी सी क्लास में, उन पांच जीन में से सारी जीन, ठीक है, वो मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है except A P two. A P two MATS box family से बिलोंग नहीं करती है। ये क्लास ए होम्योटिक जीन है, इसे फ्लोरल मेरिस्टम आइडेंटिटी जीन भी कंसिडर किया जाता है और ये फ्लोरल मेरिस्टम में एक्सप्रेस होती है, रोल वन में एक्सप्रेस होती है। पिस्टिलाटा पी आई जीन, ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है, क्लास बी होम्योटिक जीन है, रोल टू एंड थ्री में एक्सप्रेस होती है। एगमस जीन अगेन ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है, क्लास सी जीन है, होम्योटिक जीन है, रोल थ्री एंड फोर में एक्सप्रेस होती है। Sepalata gene one two three four, ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करते हैं और ये भी क्लास ई होम्योटिक जीन की कैटेगरी में आती हैं और ये रोल वन टू फोर में जो है एक्सप्रेस हो सकती हैं। नेक्स्ट है कॉलीफ्लावर जीन जो कि मैट्स बॉक्स फैमिली में आती है और ये मेरिस्टम आइडेंटिटी जीन की कैटेगरी में आती है और ये फ्लोरल मेरिस्टम में प्रेजेंट रहती हैं। एंड फ्रूटफुल जीन जो है ये भी मैट्स बॉक्स फैमिली से बिलोंग करती है, फ्लोरल मेरिस्टम आइडेंटिटी जीन मानी जाती है और ये floral meristem and cauline leaves में प्रेजेंट है। ठीक है, अब आप सोचोगे इससे सवाल कैसे आ सकता है। पहला मैं बता देती हूँ इससे सवाल कैसे आए। अच्छा, ये जो जीन्स मैंने बताई है ना, ये एक ही चैप्टर का पार्ट नहीं है। Let me tell you. जैसे कि अभी हम तीन बजे वाली क्लास में वर्नलाइजेशन पढ़ेंगे, वर्नलाइजेशन में इसमें से पांच छह जीन होंगी जो काम करेंगे, ठीक है। और अभी जो हमने पढ़ा, अभी फिलहाल में जो एबीसी मॉडल पढ़ा, आपको पता है ये वाली सारी जीन्स हमने इंक्लूड की थी एक्सेप्ट फ्रूटफुल जीन। तो इससे सवाल कैसे आता है? सवाल आ जाएगा, सबसे पहला सवाल आएगा फैमिली को लेकर कि हाँ this is a X protein, बताओ ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करती है, ठीक है। दूसरा सवाल आ जाएगा इसके फंक्शन से रिलेटेड, बताओ इसका फंक्शन क्या है। और रेयर केस में सवाल आ सकता है, रेयर केस में सवाल आ सकता है डोमेन से, बट हाँ आने के चांसेस जरूर।
ठीक है। तो एबीसी मॉडल के लिए, एबीसी मॉडल के लिए मैं बता दूं, ये जीन, इस जीन जो पढ़ा है आपने उसको एबीसी मॉडल में इंक्लूड करके पढ़िए, उसको याद कीजिए। ये एबीसी में आपने पढ़ा है, और कौन सा पढ़ा है यहाँ पे, लीफी जीन। तो क्योंकि एबीसी मॉडल में ये जीन्स हमने पढ़ी है तो इसको याद करना आपके लिए आसान होगा। बाकी ऊपर वाली जीन को अभी छोड़ दीजिए क्योंकि ये हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, वर्नलाइजेशन में। तब ये बाकी जीन्स वहां चली आएंगी। जब आप इनके काम देखोगे, इनके फंक्शन देखोगे, इनका रिलेशन देखोगे तो ऑटोमेटिकली चैप्टर में ही ये याद हो जाएगा। फिर उसके बाद ये टेबल आपको टफ नहीं लगेगा। जैसे कि अभी ये वाला टेबल आपको टफ नहीं लग रहा होगा, राइट। ये वाला जो टेबल है, ये वाला टेबल, ये आपको अभी टफ नहीं लग रहा होगा क्योंकि इसमें से ज्यादातर चीजें हमारी जानी हुई हैं, अभी जस्ट हमने पढ़ा है, तो ये आपको इजी लग रहा होगा। लेकिन ये पहला वाला टेबल आपको, ऑल्दो ये पूरा टेबल एक ही है, दो पार्ट में डिवाइड किया है, पहला वाला जो पार्ट है वो आपको टफ लग रहा होगा क्योंकि ये जीन्स अभी आपने सुनी नहीं है। तो अगले चैप्टर में जब आप इसको सुन लोगे तो ये इजीली आपके दिमाग में बैठ जाएंगे। ठीक है, क्लियर। चलो मैं एक बार क्रॉस चेक कर लेती हूँ, कुछ छूटा तो नहीं है। इसको अगले चैप्टर में पढ़ाया जाएगा। काफी कुछ मैंने एडिशनल नोट्स भी दिए हैं, उनको प्लीज एक बार आप लोग गो थ्रू कर लीजिएगा। एडिशनल नोट्स वो इसलिए दिए गए हैं क्योंकि उसको मैंने डायग्राम में कवर कर लिया। इसके सारे क्वेश्चन इसी में अटैच कर दूंगी मैं, अगली क्लास तक तो शायद आप नहीं कर पाएंगे, तो हम इसके क्वेश्चंस को कल देखेंगे। ओके चलो, सारे जो जो मेन स्लाइड थे जो इस चैप्टर के लिए थे वो हमने देख लिए हैं। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, एक समरी ले लेते हैं अभी तक जो पढ़ा है, फटाफट से एक समरी ले लेते हैं। अच्छा, कुछ बच्चों को मैंने देखा है समरी फीड करने की आदत हो गई है, ये आदत गलत है।
समरी किसी चीज़ का बनाना अच्छी चीज़ होती है, बट इसकी आदत पड़ जाना वो गलत है। क्यों? क्योंकि अभी हम आपको समझा दे रहे हैं, काम चल जा रहा है, लेकिन कल को जब आप बुक से पढ़ोगे तो बुक में समरी नहीं होती है, यानी जो रियलिटी फेज आप झेलोगे वो विदाउट समरी है। और जब डिटेल में आपको समझा लेने के बाद भी आप इस बात पे डिपेंडेंट हो कि मुझे समरी बताई जाएगी तब मैं कंक्लूड करूंगा, तो वो एक गलत तरीका है लर्न करने का। लर्निंग ऐसे नहीं होती है। समरी आपको फाइनल कंफर्मेशन देती है, कंसेप्ट क्लियरिटी नहीं करती है। तो जो भी बच्चा समरी पे डिपेंड होके चल रहा है वो गलत लर्निंग अप्रोच ले रहा है, वो आगे चल के बहुत ज़्यादा उसे फेस करना पड़ेगा, आगे चल के वो बहुत सारी दिक्कतें फेस करेगा। ये मे बी ये बात आपको आज समझ में ना आए, लेकिन कल को जाके जब आप पीएचडी में एंट्री लोगे तब आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तो समरी को फीडिंग हैबिट मत बनाइए, वो एक हेल्पिंग हैंड है, एक छोटा सा हेल्पिंग हैंड है जो आपको फाइनल कंफर्मेशन दे देता है कि हाँ मुझे ठीक ठीक समझ में आया है, लेकिन डिपेंडेंट मत रहिए। ये कंसेप्ट गेनिंग अप्रोच नहीं है, ये बस हमारा फाइनल कंफर्मेटिव अप्रोच है, that's it. ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि बहुत से बच्चे होते हैं जो मुझे पर्सनली भी मैसेज करते हैं, मैम इसका एक समरी बता दो। आपको डिटेल में पढ़ाया गया उसके बाद आप उसका समरी नहीं बना पा रहे हैं, तो फिर आपने क्या लर्न किया है? कुछ नहीं लर्न किया है फिर, राइट। तो समरी पे डिपेंडेंट नहीं रहना है, समरी एक हेल्पिंग हैंड है, पूरा का पूरा चैप्टर नहीं है समरी। चलो तो सबसे पहले शुरू करते हैं एबीसी मॉडल से। हमने क्या किया एबीसी मॉडल में हमने क्या किया, मैं डायरेक्टली मॉडल बना दूंगी, इजीली समझ में आ जाएगा, राइट। ये था बी क्लास, ये था ए, ये था सी, ठीक है, जिसमें कि हमने यहाँ पे सेपल बनाया, यहाँ पे पेटल बनाया, कार्पल, यहाँ से स्टेमन, जहाँ पे हमारे पास यहाँ पे चला आया क्लास ए जीन पर ए प्लस बी चलाया, बी प्लस सी चलाया और यहाँ सी चला, ठीक है। नेक्स्ट आता है A B C E model. A B C E model का केस क्या है, वापस से वही पिक्चर है, बी ये हो गया ए, ये हो गया सी, बस हम एक नया मेंबर ऐड कर देंगे, that is E.
ठीक है, तो यहाँ पे हमको पता है, यहाँ बन जाएगा फिर से sepal, petal, this is stem, this is carpel. टेढ़ा जा रहा है ना, ये डांसिंग बन गया। चलो ये हो गया ए प्लस ई, ये हो गया A plus B plus E, ये हो गया B plus C E, ये हो गया C E. Carpel last rule, oh sorry, ठीक है। Next A B C D E model, अब ये टेढ़ा जाएगा तो कहाँ जाएगा, ये हो गया B, this is A, this is C, फिर से टेढ़ा हो गया ई डी। ठीक है, देखा जाए तो ये वाला पोर्शन में क्या बनेगा, इसे लिखूँ ए प्लस ई, ये वाला portion A plus B E, ये वाला portion B plus C plus E, ये वाला पोर्शन ई प्लस ई, वाला portion C plus D E. ठीक है, मैं पूरे का फिनोटाइप नहीं लिख रही हूँ, खाली इसका लिख रही हूँ क्योंकि इसका डिफरेंट होगा, that is होगा। ठीक है, तो ए क्लास जीन में हमने देखा था A P one, A P two, वो सब जीन जहाँ जहाँ ए एक्सप्रेस हो रहा है वहाँ वहाँ पे एक्सप्रेस होंगे। क्लास बी में हमने देखा था A P three, P I. Class C में हमने देखा था एगमस। क्लास डी में हमने देखा था S H P one, H P two, S T K. T K one था ना, या एस टी के ही था सिर्फ, एस टी के था।
जो हमने क्लास ई में देखा था, step one, step two, step three, step row. यहाँ पे मैंने एक समरी ड्रॉ कर दी, हमने क्या पढ़ा, किसकी मदद से क्या बन रहा है एंड एवरीथिंग, ठीक है। Yes, shutter proof one, two and seed stick.